हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel studyourlife में। तो आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं G.S pointer ghatnachakra का, जिसमें हम physics पहले स्टार्ट करेंगे। और आप लोगों को बता दें कि आप लोग अगर दरोगा का एग्ज़ाम देना, देने जा रहे हैं तो आप लोग एक बार इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देखें और revision करके जाएं, क्योंकि अब टाइम नहीं रहा पूरा book कंप्लीट करने का। तो ये वन लाइनर है और आपके एग्ज़ाम में बहुत ही मदद करेगा ये book. तो आप लोग एक बार इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देख के जाएँ। और ये हमारा मास्टर वीडियो होगा, इसका pdf भी हम अपने telegram channel पर अपलोड कर देंगे। हमारा telegram channel का लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले हम physics से स्टार्ट कर रहे हैं, इसके बाद हमारा केमिस्ट्री स्टार्ट होगा। तो ये पहला है मात्रक और इकाई, इसे देखते हैं मात्रक और इकाई। और आप लोग pdf की क्वालिटी बताएंगे कि इसमें कोई बदलाव चाहिए या pdf की क्वालिटी सही है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि बल, वेग, विद्युत धारा और कार्य में से मूल भौतिक राशि है। तो भौतिक राशि जो पूछा जा रहा है कि इसका बल, वेग, विद्युत धारा और कार्य का मूल भौतिक राशि, तो वो हो जाएगा विद्युत धारा, ठीक है। अगला है शक्ति का मात्रक क्या होता है? तो शक्ति का मात्रक वाट होता है और विद्युत शक्ति का भी मात्रक वाट होता है। तो शक्ति और विद्युत विद्युत शक्ति दोनों का मात्रक क्या होता है? वाट होता है, इसे याद रखेंगे। उसके बाद है बल का मात्रक। बल का मात्रक क्या होता है? न्यूटन होता है। बल का मात्रक न्यूटन होता है। कार्य का मात्रक जूल है, कार्य का मात्रक जूल हो जाएगा। आवृत्ति का माप किसमें हम लोग करते हैं? हर्ट्ज में करते हैं। तो आवृत्ति का माप जब पूछे तो हर्ट्ज में। और चालक, चालक की वैद्युत प्रतिरोधकता की इकाई ओम मीटर होता है। चालक की वैद्युत प्रतिरोधकता की माप क्या होता है? ओम मीटर। और प्रकाश वर्ष इकाई या मात्रक है, तो प्रकाश वर्ष इकाई की मात्रक या दूरी की है, किसकी है? प्रकाश वर्ष दूरी की इकाई है। अगला क्वेश्चन है प्रकाश वर्ष है, तो प्रकाश वर्ष जो है वह दूरी जो प्रकाश एक वर्ष में तय करता है उसे क्या कहते हैं? प्रकाश वर्ष कहते हैं। और एक पार्सक तारों संबंधी दूरियां मापने का मात्रक के बराबर है। एक पार्सेक जो है वो तारों संबंधी दूरियां मापने का मात्रक के बराबर है। तो एक पार्सेक बराबर हो जाएगा three into ten to the power sixteen metre या थ्री पॉइंट टू सिक्स टू प्रकाश वर्ष। तो ये आप लोग बिल्कुल याद रखेंगे, कंफ्यूज नहीं करेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। और ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रकाश वर्ष क्या है, तो ये दूरी की इकाई है। पार्सेक भी दूरी का मात्रक है। पार्सेक किसकी मात्रक है? दूरी का ही है। तो आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि पार्सेक सबसे ज़्यादा दूरी का मात्रक है या फिर प्रकाश वर्ष, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। अगला क्वेश्चन है माप की वह इकाई जिसे 0.39 से गुना करने पर इंच प्राप्त होता है वो सेंटीमीटर कहलाता है। क्या कहलाता है? किसी भी माप की इकाई को अगर 0.39 से गुना करेंगे तो इंच में प्राप्त होता है, तो उसको क्या कहते हैं? सेंटीमीटर कहते हैं।
छः मीटर लंबे व्यक्ति की ऊंचाई नैनोमीटर में व्यक्त की जाएगी। तो अगर छः फीट लंबे व्यक्ति की ऊंचाई को अगर नैनोमीटर में व्यक्त करेंगे तो उसको एक सौ तिरासी गुने ten to the power seven nanometre से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन है, एक नैनोमीटर बराबर होता है। तो एक नैनोमीटर बराबर होता है ten to the power minus nine metre या ten to the power seven centimetre. Megawatt बिजली के मापने की इकाई है जो उत्पादित की जाती है विद्युत। मेगावाट बिजली की मापने की इकाई है जो कि क्या की जाती है तो उत्पादित की जाती है। और एम्पियर जो है वो विद्युत धारा मापने की इकाई है। एम्पियर विद्युत धारा मापने की इकाई है। प्रतिबल प्रतिबल, बल, विकृति तथा दाब में वह राशि जिसका कोई मात्रक नहीं है वह विकृति कहलाता है। विकृति किसको कहते हैं? जिसका कोई मात्रक नहीं होता है तो उसे विकृति कहते हैं। जैसे प्रतिबल हो गया, बल हो गया, विकृति हो गया तथा दाब में वह राशि जिसका कोई मात्रक नहीं है। अगला क्वेश्चन है, सुमेलित, सही सुमेलित हैं तो भौतिक राशि का इकाई त्वरण, भौतिक राशि और इकाई दिया हुआ है, इसको मिलाना है तो त्वरण का क्या हो जाएगा? मीटर पर सेकंड हो जाएगा स्क्वायर, बल का न्यूटन हो जाएगा, कृत्य कार्य या ऊर्जा दोनों का क्या हो जाएगा? जूल हो जाएगा, आवेग का हो जाएगा न्यूटन पर सेकेंड, द्रव्यमान को हम लोग किलोग्राम में मापते हैं और दाब का एसआई मात्रक हो इकाई हो जाएगा पास्कल, तो दाब का क्या हो जाएगा? पास्कल हो जाएगा। फिर है सही सुमेलित, इकाई दिया हुआ है और पैरामीटर क्वांटिटी दिया हुआ है, तो वाट किसकी है? शक्ति का है। और नॉट समुद्री जहाज की गति का मापा जाता है नॉटिकल मील से। नौ संचालन में, नौ संचालन में प्रयुक्त दूरी की इकाई को नॉटिकल मील से मापते हैं। कैलोरी उष्मा को हम लोग कैलोरी में काउंट करते हैं और विभवांतर को वोल्ट में। तो इकाई इकाई वॉट का जो है वो शक्ति हो जाएगा, नॉट का समुद्री जहाज की गति नॉटिकल मील, नौ संचालन में, नौ संचालन में प्रयुक्त दूरी की इकाई है, कैलोरी उष्मा का है और वोल्ट विभवांतर का है। आगे देखते हैं, सुमेलित है तो उच्च वेग किसका? मैक का। और एंगस्ट्रॉम जो है वो प्रकाश के तरंगदैर्ध्य की इकाई है। उच्च वेग का जो इकाई क्या है? मैक हो जाएगा और एंगस्ट्रॉम जो है प्रकाश के तरंगदैर्ध्य की इकाई है। एक हर्ष पावर बराबर होता है 746 वाट, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। एक हर्ष पावर बराबर कितना हो जाता है? 746 वाट। जूल ऊर्जा से उसी तरह संबंधित है जैसे पास्कल दबाव से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, एक माइक्रॉन बराबर होता है वन बाई थाउजेंड मिलीलीटर के। एक माइक्रॉन जो बराबर होता है वन बाई एक हज़ार मिलीलीटर के बराबर होता है और एक माइक्रॉन प्रदर्शित करता है ten to the power six, ten to the power minus six metre या ten to the power minus चार सेंटीमीटर की लंबाई को। अगला है सुमेलित है, तो सुमेलित है डेसिमल ध्वनि की प्रबलता की इकाई है, अश्वशक्ति शक्ति की इकाई है और सेल्सियस जो है उसे हम लोग टेम्परेचर की माप करते हैं समुद्री मील ये बताए हैं पीछे, तो नौ संचालन की दूरी की इकाई है। ठीक है, डेसीमील से ध्वनि का प्रबलता, अश्वशक्ति शक्ति की इकाई, सेल्सियस टेम्परेचर का, और समुद्री में नौ संचालन में दूरी का इकाई। अगला जो है calorie, kilo calorie, minute, calorie, kilo calorie, kilo joule तथा वाट में से उष्मा की इकाई क्या नहीं है? तो उष्मा की इकाई वाट नहीं है। सेंटीग्रेड, कैलोरी, अर्ग तथा जूल में उष्मा की इकाई नहीं है, वो है सेंटीग्रेड। एक किलोमीटर दूरी का तात्पर्य है एक हजार मीटर सेकेंड। एक किलोमीटर दूरी का क्या तात्पर्य है? एक हजार मीटर सेकेंड। एक पिकोग्राम बराबर होता है ten to the power twelve gram के। एक पिकोग्राम किसके बराबर होता है? Ten to the power twelve gram के। दाब की इकाई न्यूटन वर्ग, न्यूटन पर वर्ग मीटर है। दाब की इकाई क्या है? न्यूटन पर वर्ग मीटर। दाब का मात्रक हो जाएगा किलोग्राम, किलोग्राम वर्ग सेंटीमीटर। अगला देखते हैं, एक किलोग्राम बल पर सेंटीमीटर स्क्वायर दाब समतुल्य है कितने बार का? तो 1.0 बार के बराबर है एक किलोग्राम बल पर सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, और पारिस्थितिक दबाव यानी कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर की इकाई क्या है? एटमॉस्फेरिक प्रेशर की जो इकाई है वो बार कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, बल, दाब, वेग और त्वरण में अदिश राशि है। तो अदिश राशि जिसमें दिशा न हो तो वो दाब है। बल, दाब, वेग और त्वरण में अदिश राशि सिर्फ दाब है, बाकी बल, वेग, त्वरण ये सब क्या है? ये सब जो है वो सदिश राशि है। तेल का एक बैरल होता है, तेल का एक बैरल बराबर होता है एक सौ उनसठ लीटर। माइक्रोन, नैनोमीटर, एंगस्ट्रॉम तथा फर्मीमीटर में से लंबाई की न्यूनतम इकाई क्या है? तो लंबाई की जो न्यूनतम इकाई है वो फर्मीमीटर या फेमटोमीटर जिसको कहते हैं, इसे ten to the power minus fifteen metre में देखा जाता है। अगला क्वेश्चन है, सुमेलित है। क्यूसेक जो है वो जल प्रवाह की दर है, वाइट कंप्यूटर का है, रिएक्टर भूकंप की तीव्रता मापा जाता है और बार जो है वो दाब का इकाई है। अगला क्वेश्चन है, क्यूसेक में मापा जाता है, क्यूसेक में जल के बहाव को मापा जाता है, क्यूसेक में जल के बहाव को मापा जाता है। नॉट, डॉब्सन, पॉज तथा मैक्सवेल में से वायुमंडल के ओजोन परत की मोटाई मापने वाले को डॉब्सन कहते हैं। डॉब्सन किसको कहते हैं? तो नॉट, डॉब्सन, पॉज और मैक्सवेल में से वायुमंडल के ओजोन परत की जो मोटाई होती है उसके मापने वाले को डॉब्सन कहते हैं। अब है मापक यंत्र एवं पैमाने। तो सोनार का प्रयोग में लाया जाता है नौ संचालकों द्वारा। महासागर में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए किसका सोनार का प्रयोग किया जाता है? और सोनार का उपयोग हम लोग पराश्रव्य तरंगों के रूप में करते हैं। किसका? पराश्रव्य तरंग के रूप में सोनार का प्रयोग करते हैं।
ध्वनि की तीव्रता मापने वाला यंत्र क्या कहलाता है? ऑडियोमीटर। बैरोमीटर, एनीमोमीटर, हाइड्रोमीटर तथा विंडेवन में से वायु की गति नापी जाती है एनीमोमीटर द्वारा। एनीमोमीटर द्वारा वायु की गति मापी जाती है। अब है सुमेलित है। एमीटर जो है वो विद्युत धारा का है और टैकियोमीटर क्षैतिज दूरियां, लंबवत उन्नयनों एवं दिशाओं के मापन का। अगला है पायरोमीटर का प्रयोग किया जाता है उच्च दाब के मापन में। पायरोमीटर का प्रयोग कहाँ किया जाता है? उच्च दाब के मापन में। ताप विद्युत तापमापी, विकिरण तापमापी, गैस तापमापी, द्रव तापमापी में से पायरोमीटर कहा जाता है। विकिरण तापमापी को विकिरण तापमापी को पायरोमीटर कहा जाता है। विकिरण तापमापी को क्या कहते हैं? पायरोमीटर कहते हैं। वह थर्मामीटर जो 2000 डिग्री सेल्सियस मापने हेतु उपयुक्त हो वह पूर्ण विकिरण पायरोमीटर कहलाता है। अगला है पायरोहेलियोमीटर का प्रयोग सोलर रेडिएशन के नापने के लिए किया जाता है। पायरोहेलियोमीटर का उपयोग सोलर रेडिएशन को नापने के लिए किया जाता है। मैनोमीटर के द्वारा की जाती है गैसों के दाब की माप। मैनोमीटर के द्वारा गैसों के दाब की माप की जाती है। सुमेलित है उपकरण या यंत्र दिया हुआ है और माप किसे है? हाइग्रोमीटर। हाइग्रोमीटर से सापेक्ष आर्द्रता का माप किया जाता है और स्प्रिंग तुला भार का है। स्प्रिंग तुला भार का है। अगला देखते हैं ऑडियोमीटर। ओडोमीटर जो है वो वाहनों के पहियों द्वारा तय की गई दूरी मापने का यंत्र है। ओडोमीटर वाहनों के पहियों द्वारा तय की गई दूरी मापने का यंत्र है ओडियोमीटर। और ओंडोमीटर जो है वो विद्युत चुंबकीय तरंगों की आवृत्ति मापने का यंत्र है। तो ओनोडोमीटर और ओडोमीटर मिलता जुलता वर्ड है तो इसे ध्यान से पढ़ेंगे और कंफ्यूजन नहीं करना है। तो ओडोमीटर जो है वो वाहन के पहियों द्वारा और ओंडोमीटर जो है वो विद्युत चुंबकीय तरंगों के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वायुमंडलीय दाब को मापने का उपयोग किया जाता है बैरोमीटर में। वायुमंडलीय दाब को मापने में उपयोग किया जाता है बैरोमीटर का और साधारण बैरोमीटर का प्रयोग पारे का होता है। साधारण बैरोमीटर में प्रयोग होता है किसके? पारे का। दूध की आपेक्षिक घनत्व ज्ञात किया जाता है लैक्टोमीटर से। दूध का आपेक्षिक घनत्व लैक्टोमीटर से ज्ञात किया जाता है। वायु की आर्द्रता मापने के लिए प्रयोग में हाइग्रोमीटर को लाया जाता है। थर्मोरिस्टर का थर्मोरिस्टर एक उपकरण है जो कार्य करता है इलेक्ट्रॉनिक थर्मामीटर के भांति। सही सुमेलित है। स्टेथोस्कोप हृदय की ध्वनि से सुनने के लिए।
स्फिग्नोमीटर रक्तचाप को मापने के लिए, कैरोटोमीटर सोने की शुद्धता मापने के लिए और लक्स लक्स मीटर प्रकाश की तीव्रता मापने के लिए। तो स्टेथोस्कोप का या फिर कार्डियोग्राफ भी हृदय धड़कन के लिए होता है और स्फिग्नोमैनोमीटर जो होता है वो ब्लड प्रेशर को मापने के लिए, कैरोटोमीटर सोने की शुद्धता, कैरेट सोनों को, सोना को हम लोग कैरेट में तोलते हैं तो कैरेटोमीटर सोने की शुद्धता पता लगाने के लिए और लक्स मीटर का उपयोग प्रकाश की तीव्रता मापने के लिए करते हैं। रक्त दाब नापने का यंत्र क्या है? स्फिग्नोमीटर। रडार उपयोग में आता है रेडियो तरंग द्वारा वस्तुओं की स्थिति ज्ञात करने के लिए रडार। रडार जो है रेडियो तरंग द्वारा वस्तु की स्थिति ज्ञात किया जाता। हिम नदी की चाल, जनसंख्या वृद्धि, भूकंप की तीव्रता तथा पृथ्वी के अंदर का तापमान में से रिएक्टर पैमाने पर मापी जाती है भूकंप की तीव्रता। रिएक्टर पैमाने पर भूकंप की तीव्रता को मापी जाती है और रिएक्टर पैमाना मापने के लिए प्रयोग किया जाता है भूकंपीय लहरों के आयाम का। अगला देखते हैं, सुमेलित है। सेल्सियस जो है वो टेम्परेचर का है, किलोवाट ओवर विद्युत को नापते हैं, आर एच गुणांक रक्त का है और रिएक्टर पैमाना भूकंप का है। बहुत आसान है। उसके बाद है ताप का वह पैमाना जिसमें ऋणात्मक मान नहीं होता है उसे केल्विन कहते हैं। जिसमें जिसमें ऋणात्मक मान नहीं होता है ताप के पैमाना को केल्विन कहते हैं। भूकंप मापी यंत्र किसको कहते हैं? सिस्मोग्राफ को। सिस्मोग्राफ रिकॉर्ड करता है भूचालन को और सुमेलित है। ऊंचाई अल्टीमीटर, प्रतिरोध का मात्रक ओम हो जाएगा, फैदोमीटर समुद्र की गहराई मापने का है और अल्टीमीटर जो है ऊंचाई का है। फिर है सुमेलित है। सुमेलित है में दिया हुआ है बैरोग्राफ वायुमंडलीय दाब, मैनोमीटर दाब का कार्ब्यूरेटर आंतरिक दहन इंजन, कार्डियोग्राफ हृदय की गति और सिस्मोमीटर भूकंप तरंगों की तीव्रता मापने का। उसके बाद है फोनोमीटर का उपयोग किया जाता है। फोनोमीटर का उपयोग ध्वनि की तीव्रता एवं स्पंदन आवृत्ति के मापन में किया जाता है। झूठ का पता लगाने के लिए पॉलीग्राफ का यूज किया जाता है। ऊर्ध्वाधर ऊर्ध्वाधर तल पर क्षैतिज तल में कोणीय दूरी मापने में प्रयुक्त होने वाला यंत्र क्या है? थियोडोलाइट। अब हमारा है यांत्रिकी से संबंधित। यांत्रिकी में द्रव्यमान, बल, त्वरण, कार्य, ऊर्जा, संवेग और गति से संबंधित जो भी है इसी में कवर करेंगे। तो सबसे पहले है साधारण यंत्र किसी व्यक्ति की सहायता करता है कम बल का प्रयोग करके भी उतनी ही मात्रा में काम करने में। तो साधारण यंत्र का प्रयोग कहाँ होता है व्यक्ति में? कम बल का प्रयोग करके भी उतनी ही मात्रा में काम करने में। एक व्यक्ति एक संवेदनशील तराजू पर खड़ा है, यदि वह गहरी सांस अंदर लेता है तो तराजू की रीडिंग बढ़ेगी।
प्रक्षालन या फिर वॉशिंग ब्रश वॉशिंग मशीन की कार्य प्रणाली का सिद्धांत अपकेंद्रीकरण है। तो ये दोनों नाम याद रखेंगे, कहीं कहीं प्रक्षालन दिख जाएगा तो कंफ्यूज करके आप लोग गलत आंसर टिक कर सकते हैं। तो प्रक्षालन को ही वॉशिंग मशीन बोलते हैं, उसका जो कार्य होता है वो अपकेंद्रीकरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। विस्थापन, वेग, बल तथा आयतन में से सदिश राशि नहीं है। तो विस्थापन, वेग, बल और आयतन में से सदिश राशि आयतन नहीं है। अगला है समय, चाल, विस्थापन तथा दूरी में से सदिश राशि है विस्थापन। विस्थापन क्या है? सदिश राशि है। संवेग, दाब, ऊर्जा तथा कार्य में से सदिश राशि है संवेग। ठीक है, आगे देखते हैं। अब है पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात में जो भौतिक राशि प्राप्त होती है वह द्रव्यमान कहलाती है। द्रव्यमान किसको कहते हैं? पदार्थ के संवेग या मोमेंटम जिसको बोलते हैं, उसमें वेग का जो रेशियो होता है, जो भौतिक राशि प्राप्त करती है वह द्रव्यमान कहलाती है। बल गुणनफल है द्रव्यमान, द्रव्यमान और त्वरण का बल गुणनफल है। द्रव्यमान और त्वरण बराबर बल का गुणनफल हो जाता है। यदि किसी घन के आयतन और पृष्ठ क्षेत्रफल को निरूपित करने वाली संख्याएं समान हो तो उस घन के किनारे की लंबाई की माप इकाई में सिक्स हो जाएगी। कितनी हो जाएगी? सिक्स हो जाएगी। अगला है ऊर्जा संरक्षण का आशय है। तो ऊर्जा संरक्षण जो है, ऊर्जा का न तो सृजन हो सकता है और न ही विनाश हो सकता है। हवा की ऊर्जा होती है केवल गतिज, और गतिज ऊर्जा होता है one by two M B square. क्या होता है? M B square. अगला है वायु शक्ति या विंड पावर में ऊर्जा का जो रूप विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होता है वह क्या कहलाता है? गतिज ऊर्जा कहलाता है। न्यूटन के गति के प्रथम नियम कहा जाता है जड़त्व का नियम। न्यूटन के प्रथम नियम को क्या कहते हैं? जड़त्व का नियम कहा जाता है। एक ट्रेन जैसे ही चलना आरंभ करती है उसमें बैठे हुए यात्री सिर पीछे की ओर झुक जाता है, किसका कारण है? तो ये स्थिरता का जड़त्व का कारण है। स्थिरता जड़त्व का। प्रत्येक क्रिया के लिए एक समान और विपरीत प्रतिक्रिया होती है। न्यूटन का कौन सा नियम कहता है? तो न्यूटन ने कहा था। ये किसने कहा था? न्यूटन ने कहा था। कथन एक दिया हुआ है कि एक पूर्णतः घर्षणहीन पृष्ठ पर खड़ा एक व्यक्ति सीटी बजाने से अपनी गति में आ जाता है। दूसरा स्टेटमेंट है, यदि किसी तंत्र पर कोई बाह्य बल क्रियाशील नहीं हो तो इसका संवेग एच परिवर्तित नहीं हो सकता है। तो ए आर जो है वो दोनों सही है और आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है, ये भी दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन है कि सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन है क्योंकि बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है।
भरी हुई गाड़ी को चलाने में उसे चलाय चलायमान रखने के लिए आवश्यक ताकत से अपेक्षाकृत अधिक ताकत से धक्का देना पड़ता है, क्योंकि एक बार गाड़ी चल पड़ने के बाद घर्षण कम होता है और जब तक स्थिर है तब तक घर्षण ज़्यादा ही रहेगा। अगर एक मनुष्य स्थिर नाव से पाँच मीटर प्रति सेकंड की चाल से कूदा और नाव 0.5 मीटर प्रति सेकंड की चाल से खिसकी तो नाव का द्रव्यमान मनुष्य के द्रव्यमान का दस गुना हो जाएगा। नाव का द्रव्यमान वस्तु के द्रव्यमान मनुष्य के द्रव्यमान से दस गुना हो जाएगा। एक ट्रक, एक कार और एक मोटरसाइकिल की गतिज ऊर्जाएँ समान है। यदि समान अपरोधक बल लगाए जाएँ तो क्रमशः एक्स, वाई और जेड दूरी पर रुके तो एक्स बराबर वाई बराबर जेड यानी तीनों आपस में बराबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि एक व्यक्ति कार में जो विराम में बैठा है, सड़क से कार के चार पहियों में से प्रत्येक पर प्रतिक्रिया आर है। जब कार सीधी समतल सड़क पर चलेगी तो अग्र पहिया में प्रत्येक पर प्रतिक्रिया आर से कम होगी। क्या होगी? आर से कम होगी। अगला है, दो समान द्रव्यमान की वस्तुएँ की गतिज ऊर्जाओं का अनुपात फोर अनुपात नौ है तो उनके वेग का अनुपात दो अनुपात तीन हो जाएगा, यानी कि आधा हो जाएगा। तेल से औसतः भरा हुआ तेल का एक टैंकर समतल सड़क पर आगे की ओर एक समान त्वरण से जा रहा है तो तेल का मुफ्त पृष्ठ जो होगा वो क्षैतिज से इस प्रकार अनंत होगा कि पिछले सिरे पर अधिक गहराई होगी। ठीक है, आगे क्वेश्चन देखते हैं। निम्न कथनों पर विचार कीजिए। एक तीक्ष्ण वृत्ताकार पथ पर तीव्र गति से जाता हुआ चार पहिए वाला वाहन बाहरी पहियों पर लट उल्टेगा, अंदर के पहियों पर उल्टेगा, बाहर की तरफ फिसलेगा, अंदर की तरफ फिसलेगा। इसमें से सभी कथन सही हैं। तो नहीं, एक और तीन ही कथन सही हैं। एक और तीन जो है वो सही है, एक और तीन। जब जब एक तीक्ष्ण वृत्ताकार पथ पर तीव्र गति से जाता है तो चार पहिए वाला वाहन जो है वो बाहरी पहियों पर लटकेगा और बाहर की ओर फिसलेगा। एक और तीन सही है। अगला क्वेश्चन है कि साइकिल और कारों में वॉल बेयरिंग का प्रयोग होता है क्योंकि पहिए और धुरी के बीच स्पर्श का प्रभावी क्षेत्र घट जाता है। त्वरण ज्ञात करने का सही सूत्र क्या है? तो ए बराबर V minus U by T, ये त्वरण का फॉर्मूला है। अगला है हमारा गुरुत्व के अधीन गति, इसे हम देखते हैं। वह वैज्ञानिक जिसने न्यूटन से पूर्व ही बता दिया था कि सभी वस्तुएँ पृथ्वी की ओर गुरुत्वाकर्षित होती है, तो वो ब्रह्मगुप्त थे। कौन थे? ब्रह्मगुप्त थे, जो न्यूटन से पहले ये बात कहे थे। अगला है गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत दिया था आइजैक न्यूटन ने। आइजैक न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण का नियम दिया था। गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन न्यूटन ने किया था। और अंतरिक्ष यात्री निर्वात में सीधे खड़े नहीं रह सकते हैं क्योंकि वहाँ पे गुरुत्व नहीं होता है, गुरुत्व जो होता है वो नहीं होता है।
अंतरिक्ष यान जो चक्कर लगा रहा है से एक सेब छोड़ा जाता है तो वह अंतरिक्ष यान के साथ साथ उसी गति से गतिमान होगा। अगर कोई अंतरिक्ष में चक्कर लगा रहा हो, वहाँ से एक सेब को गिराता है तो वह क्या होगा कि अंतरिक्ष यान के साथ साथ उसी गति में गतिमान होगा। अगला है, पीसा की झुकी हुई मीनार गिर नहीं जाती क्योंकि गुरुत्व केंद्र से जाने वाली ऊर्ध्वाधर लाइन जो है तल के अंदर रहती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यदि पृथ्वी और सूर्य की दूरी जो है उसके स्थान पर दोगुनी होती है तो सूर्य द्वारा पृथ्वी पर गुरुत्वाकर्षण बल पड़ता है, वह जितना है उसका चौथा भाग होगा। कितना? जो दिख रहा है उसका चौथा भाग दिख रहा है इधर। अगला क्वेश्चन है, जब कोई वस्तु ऊपर से गिराई जाती है तो उसका भार अपरिवर्तित हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अपरिवर्तित हो जाएगा भार। अगला है, लकड़ी, लोहे व मोम के समान आकार के टुकड़े को समान ऊंचाई से पृथ्वी पर गिराया जाता है तो टुकड़ा सर्वप्रथम पृथ्वी की सतह पर पहुंचेगा, वह है सभी साथ साथ पहुंचेंगे। ठीक है, तो अपरिवर्तित अभी बताएं कि अपरिवर्तित रहता है इसलिए वस्तु सभी साथ में गिरेंगे। हवा हवा में लोहे और लकड़ी की समान भार की गेंद को समान ऊंचाई से गिराने पर लकड़ी की गेंद बाद में गिरेगी। हवा में लोहे और लकड़ी की समान भार वाले गेंद को अगर गिराएंगे तो लकड़ी और गेंद जो है वो लकड़ी की गेंद बाद में गिरेगी। अगला है, दो गेंद ए और बी क्रमशः 10 किलोग्राम और 1 किलोग्राम की है, उन्हें 20 मीटर की ऊंचाई से एक साथ गिराया जाता है तो भूमि पर दोनों गेंद एक साथ पहुंचेगी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि कथन ए कथन दिया है चंद्रमा पर मानव का वजन पृथ्वी की तुलना एक बटा छः रहता है और कारण दिया है चंद्रमा पर पृथ्वी की तरह गुरुत्वाकर्षण नहीं है। तो इसमें जो दिया है कथन सही है परंतु कारण गलत है। स्टेटमेंट तो बिल्कुल सही है, बस रीजन जो है वो गलत दिया हुआ है। किसी पिंड का भार क्या होता है? ध्रुवों पर सर्वाधिक होता है। पिंड का भार ध्रुव, मानव शरीर का भार ध्रुवों पर अधिकतम होता है। वायु, जल, हाइड्रोजन और नाइट्रोजन में से एक पिंड का अधिकतम भार जिसमें होगा वह हाइड्रोजन, हाइड्रोजन जिसमें होगा उसका पिंड ज़्यादा हो जाएगा। गुरुत्व के अधीन विराम अवस्था से मुक्त रूप में गिरने वाली किसी कण के मामले में टी में विस्थापन डी का विसरण प्रदर्शित करने वाला रेखा चित्र, ये देख रहे हैं, ये रेखा चित्र है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि एक चिकना अनंत तल क्षैतिज के साथ थीटा, थीटा यहाँ देख रहे हैं, थीटा जो है अनंत है, जैसा कि दी गई आकृति में दिखाया गया है। यह पिंड विराम अवस्था से प्रारंभ कर अनंत पृष्ठ से नीचे की ओर फिसलता है। ठीक है, नीचे की ओर फिसलता है।
अधस्थल तक पिंड को पहुंचने में लगा समय क्या हो जाएगा? One by sine theta root under two H by G हो जाएगा। ये फॉर्मूला आप लोग याद रखेंगे। अगला है कि एक ऊंची इमारत से एक गेंद 9.8 मीटर पर सेकेंड के साथ त्वरण के साथ गिराई जाती है तो तीन सेकेंड के बाद उसका वेग क्या हो जाएगा? 29.4 मिनट पर सेकेंड हो जाएगा। यदि पृथ्वी का द्रव्यमान वही रहे और त्रिज्या एक परसेंट से कम हो जाए तो पृथ्वी के तल पर जी का मान कितना? दो परसेंट बढ़ जाएगा। विनाशकारी भूकंप के गुरुत्व के कारण त्वरण होगा 980 सेंटीमीटर पर स्क्वायर। अगला क्वेश्चन है कि एक वस्तु का पृथ्वी पर द्रव्यमान 100 किलोग्राम है, गुरुत्व जनित त्वरण जी ई बराबर हो जाएगा 10 मिनट पर सेकेंड। अगर चंद्रमा पर गुरुत्व जनित त्वरण जी ई बराबर 6 है तो चंद्रमा पर वस्तु का द्रव्यमान कितना हो जाएगा? 100 किलोग्राम हो जाएगा। अगला है, भारहीनता होती है गुरुत्वाकर्षण की शून्य स्थिति पर। भारहीनता कहाँ महसूस होती है? तो जब स्थिति शून्य होती है। पृथ्वी अपने कक्ष में लगभग 4400 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से घूमती है। इस तेज गति को हम अनुभव नहीं करते हैं क्योंकि अपने अक्ष में पृथ्वी की गति की अपेक्षा हमारी गति शून्य है। पृथ्वी की गति की अपेक्षा जो हमारी गति है वो शून्य है, इसीलिए हम अनुभव नहीं कर सकते। यदि पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल अचानक लुप्त हो जाता है तो वस्तु का भार शून्य हो जाएगा, परंतु द्रव्यमान वही रहेगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी के चारों ओर परिक्रमा कर रहा कृत्रिम उपग्रह इसलिए पृथ्वी पर नहीं गिरता क्योंकि पृथ्वी का आकर्षण उसकी गति के लिए आवश्यक त्वरण प्रदान करता है। एक भू उपग्रह अपने कक्ष में निरंतर गति करता है, वह अभिकेंद्र बल के प्रवाह से होता है जो प्राप्त होता है पृथ्वी द्वारा उपग्रह पर लगने वाले गुरुत्वाकर्षण से। अगला है, कृत्रिम उपग्रह पृथ्वी से सुस्पष्टता से ट्रैक किया जा सकता है डॉपलर के प्रभाव द्वारा। कृत्रिम उपग्रह जो है उसको ट्रैक किया जा सकता है डॉपलर के प्रभाव के द्वारा। अपने कक्ष में एक उपग्रह पृथ्वी के चक्कर लगाता रहता है, वह ऐसा करता है केंद्र केंद्र भूमुखी बल यानी कि अभिकेंद्र बल के कारण। प्रकृति के ज्ञात बलों के चार वर्ग में विभाजित किया जा सकता है, जैसे कि गुरुत्व, विद्युत चुंबकत्व, दुर्बल नाभिकीय बल और प्रबल नाभिकीय बल। चारों ओर सबसे प्रबल है तो प्रबल नाभिकीय बल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? प्रबल नाभिकीय बल हो जाएगा। अगला है, किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार अधिक मालूम पड़ेगा क्योंकि जब लिफ्ट त्वरित गति में ऊपर जा रही हो तब, जब लिफ्ट ऊपर की ओर जाएगा तब वस्तु का भार ज़्यादा महसूस होगा। लोलक की कालावधि लंबाई के ऊपर निर्भर करती है। लोलक घड़ी लोलक घड़ियाँ गर्मियों में सुस्त हो जाती है क्योंकि लोलक की लंबाई जो है वो बढ़ जाती है गर्मी के दिनों में।
एक लकड़ी झूले पर बैठी स्थिति में झूला झूल रही उस लक, उस लड़की के खड़े हो जाने पर प्रदोल आवर्तकाल कम हो जाएगा। एक लड़की है जो झूले पे बैठी हुई है, झूला झूल रही है, तो उस लड़की के खड़े हो जाने पर प्रदोल आवर्तकाल क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो कथन जो दिया हुआ है, पहले कह रहा है कि एक समान दोलक का दोलन चल रहा है, ऐसे में जब गोला माध्यम स्थान से गुजरता है तो त्वरण शून्य होता है। हर आवर्तन में गोलक दो बार किसी भी निर्दिष्ट वेग को प्राप्त करता है। तीसरा है, दोलन के दौरान जब गोला चरम स्थिति पर पहुंचता है उसके गति और त्वरण दोनों शून्य होते हैं। चौथा है कि सामान्य दोलक और दोलन आयाम समय के साथ साथ कम होता है जाता है। तो इसमें जो स्टेटमेंट है एक, दो और चार सही है। एक, दो और चार सही है, तीन जो है स्टेटमेंट वो गलत है। अगला है, पेंडुलम घड़ी तीव्र गति से चल सकती है शीतकाल में। ठंडे के मौसम में पेंडुलम की जो हो, पेंडुलम होती है घड़ी की, वो क्या हो जाती है? तीव्र गति से चलती है। पृथ्वी का पलायन वेग 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड होता है। अगर किसी वस्तु को 8 किलोमीटर प्रति सेकेंड के वेग से अंतरिक्ष में फेंका जाए तो वह वापस पृथ्वी पर आ गिरेगी। चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं होने के कारण इस पर गैस अणुओं के पलायन वेग उनके वर्ग माध्यम मूल वेग से कम होता है। अब है स्थूल पदार्थ के गुण। अब पदार्थ के गुण के बारे में पढ़ेंगे। पहला है वर्षा की बूंद की गोलाकार आकृति का कारण पृष्ठ तनाव है। क्या है? वर्षा का जो बूंद होता है वो पृथ्वी पर जब आता है तो गोल गोल दिखता है, वो किसके कारण? पृष्ठ पृथ्वी के सॉरी पृष्ठ तनाव के कारण। अगला है द्रव बूंद की संकुचित होकर न्यूनतम क्षेत्र घेरने की प्रवृत्ति का कारण भी पृष्ठ तनाव है। नैनो द्रव का सर्वाधिक महत्वपूर्ण गुण होता है घर्षण। तेल जल के तल पर फैल जाता है क्योंकि तेल का तल पृष्ठ तनाव पानी से कम होता है। मिट्टी का तेल पानी के ऊपर इसलिए तैरता है क्योंकि उसका घनत्व पानी के घनत्व से कम होता है। साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। साबुन का बुलबुला जो होता है वो वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। यदि साबुन को दो भिन्न भिन्न व्यासों के बुलबुलों को एक नली द्वारा एक दूसरे के संपर्क में लाया जाए तो छोटा बुलबुला और छोटा हुआ बड़ा बुलबुला बड़ा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बुलबुला बड़ा हो जाएगा। जब किसी साबुन के बुलबुले को आवेशित किया जाता है तो बुलबुले की त्रिज्या बढ़ जाती है। एक ही पदार्थ से बने चार तार जिनकी बीमाएं दी गई है अलग अलग, बार एक ही भार से खींचे जाते हैं तो अधिकतम दैर्ध्य वृद्धि होगी। तो जिस तार की लंबाई अधिक एवं व्यास कम करेगा उसकी दैर्ध्य वृद्धि लंबाई के समानुपाती और व्यास के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होगी। उसके बाद है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यदि केशिकत्व की परिघटना नहीं होती तो किरोसिन दीप का उपयोग मुश्किल हो जाता, कोई मृदुपेय का उपभोग करने के लिए स्ट्रा का प्रयोग नहीं कर पाता, स्याही शोक पत्र काम करने में विफल हो जाता, बड़े पेड़ जिन्हें हम अपने चारों ओर देखते हैं पृथ्वी पर नहीं उगते। तो इसमें स्टेटमेंट जो है वो एक, तीन और चार सही हैं। एक, तीन और चार सही हैं, यानी कि जब केशिकत्व की परिघटना नहीं होती तो किरोसिन तेल का उपयोग हम लोग सही से नहीं कर पाते, स्याही शोक पत्र काम करने में विफल हो जाता और बड़े पेड़ जिन्हें हम अपने चारों ओर देखते हैं वो पृथ्वी पर नहीं उगते। अगला है केशिकत्व एकमात्र कारण नहीं है पौधे की जड़ों से जल के इसके पर्ण समूह की ओर बढ़ने के लिए, इसके लिए केशिकत्व के अतिरिक्त प्रस्वेदन, संस्वंजन आदि भी उत्तरदायी हैं। तो यह केशिकत्व एकमात्र कारण नहीं है पौधे में जल जाने के लिए। अगला है बत्ती वाले स्टोव में किरोसिन के बत्ती में ऊपर चढ़ाने का कारण भी पृष्ठ तनाव है। क्या है? पृष्ठ तनाव। एक केश नली में जल की अपेक्षा एक तरल अधिक ऊंचाई तक चढ़ता है तो इसका कारण है तरल का पृष्ठ तनाव जल की अपेक्षा ज़्यादा है। जब किसी झील की तली से जब किसी झील की तली से उठकर वायु बुलबुला ऊपरी सतह तक आएगा तो उसका आकार क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। ताप बढ़ने के साथ साथ द्रव की श्यानता घट जाती है। जल, वायु, खून, अल्कोहल, गैसोलीन और शहद में सबसे ज़्यादा श्यानता किसका है? शहद का होता है। ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया है। हवाई जहाज से यात्रा करते समय पेन से स्याही निकलने लगती है वायु दाब में कमी के कारण। अगला है ऑटोमोबाइल्स के हाइड्रोलिक ब्रेक के कार्य करने का सिद्धांत पास्कल के नियम पर आधारित है। मोबाइल तथा ऑटोमोबाइल ने भारतीय विशेष रूप से ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों को सामाजिक जीवन में क्रांति ला दी, लोगों के आवागमन तथा लोगों के जुड़ाव के संबंध में। बैरोमीटर पठन में अचानक गिरावट हो जाने से मौसम दशा इंगित होती है, वह तूफानी मौसम होता है। जब बैरो बैरोमीटर का पठन जो अचानक गिर जाता है तो मौसम क्या होती है? तूफानी होती है। नीचे दिए गए छिद्र वाले एक फव्वारे को चित्र को ध्यान ध्यान दीजिए। तो देख सकते हैं, ये फिगर दिया हुआ है और इसे देखते हैं और दिया हुआ है कि फव्वारे जिस छिद्र से पानी अधिकतम दूरी तक फेंका जाएगा वह छिद्र एक होगा। ठीक है, तो देख लीजिए छिद्र एक कैसा है, एक बार आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे छिद्र एक यानी कि सबसे ज़्यादा पानी का फव्वारा एक से ही होगा। ठीक है, पेट्रोलियम प्रसंस्करण का उपोत्पादक है कौन? एसफॉल्ट। एसफॉल्ट है। कड़े जड़े में झील की सतह हिमशीतित हो जाती है, किंतु उसके तल में जल द्रव अवस्था में बना रहता है। इसका कारण है जल की सघनता या घनत्व, जो चार डिग्री सेल्सियस पर अधिकतम होती है। अगला है, शीतकाल में जब झील की ऊपरी सतह का पानी बर्फ में बदल जाता है, फिर भी जलीय जंतु जीवित रहते हैं, क्योंकि पानी का घनत्व जो है वो चार डिग्री से पर सबसे अधिक होता है, जिससे बर्फ की ऊपरी सतह के नीचे का पानी रह जाता है। बर्फ में जमी झील के अंदर मछलियां जीवित रहती है, क्योंकि झील की तली पर जल नहीं जम पाता है। वस्तु की मात्रा बदलने पर अपरिवर्तित रहेगा उसका घनत्व। पानी का आपेक्षिक घनत्व सर्वाधिक होता है चार डिग्री सेल्सियस पर। जल का अधिकतम घनत्व दो सौ सतहत्तर केल्विन पर होता है। फिर अगला स्टेटमेंट पढ़ते हैं। कथन में दिया हुआ है कि लोहे का एक गोला पारद पार तैरता है किंतु पानी में डूब जाता है, और कारण दिया है कि लोहे का आपेक्षिक घनत्व पारद के आपेक्षिक घनत्व से अधिक होता है। तो ए सही है और आर गलत है, यानी कारण जो दिया है वो सही इसको नहीं करता है, कारण गलत है। अगला क्वेश्चन है कि लोहे के कील पारे पर तैरती है जबकि वह पानी में डूब जाती है, क्योंकि लोहे का घनत्व पानी से अधिक है तथा पारे का कम है। एक सुई पानी में डूब जाती है जबकि लोहे से बना जहाज पानी में तैरता है, क्योंकि सुई का आपेक्षिक घनत्व उसके द्वारा हटाए हुए पानी के आपेक्षिक घनत्व से अधिक होता है। क्या होता है कि सुई का आपेक्षिक घनत्व जो होता है उसके द्वारा हटाए हुए पानी के आपेक्षिक घनत्व से अधिक होता है। अगला क्वेश्चन है, लोहे की सुई पानी की सतह पर किस कारण से तैरती है? तो लोहे की सुई पानी पर पृष्ठ तनाव के कारण तैरती है। जब कुएं से पानी बाल्टी को ऊपर खींचते हैं तो हमें महसूस होता है कि बाल्टी पानी की सतह से ऊपर भारी हो गई है। ऐसा आप लोग किए भी होंगे तो फील हुआ होगा। अगला क्वेश्चन है, एक भारहीन गुब्बारे में 200 ग्राम जल भरा गया है, इसका जल में भार होगा शून्य। एक भारहीन गुब्बारे में 200 ग्राम जल भरा गया है तो इसका भार, जल का भार क्या हो जाएगा? शून्य हो जाएगा। मथने के पश्चात क्रीम का दूध से पृथक हो जाने के कारण अपकेंद्री बल होता है। क्या होता है? अपकेंद्री बल के कारण दूध से मक्खन निकाला जाता है। बादलों के वायुमंडल में तैरने का कारण है उनका कम घनत्व। वह तत्व जो सबसे पहले कृत्रिम रूप से उत्पादित किया जाता है टेक्नीशियम कहलाता है। क्या कहलाता है? टेक्नीशियम। समुद्र में प्लवन करते हुए आइसबर्ग का जितना भाग समुद्र की सतह से ऊपर होता है वह एक बटा नौ होता है।
पानी के एक ग्लास में एक बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है। जब बर्फ पिघलती है तो पानी का स्तर उतना ही होगा, पानी का स्तर नहीं बढ़ेगा। पानी के चार डिग्री से, पानी के चार डिग्री से शरीर तैर, पानी के चार डिग्री से पर शरीर तैरता है। यदि तापमान हंड्रेड डिग्री से हो जाए तो शरीर डूब जाएगा। क्या हो जाएगा? शरीर डूब जाएगा।
अब है कि समुद्र समुद्र में नदी की अपेक्षा तैरना आसान होता है क्योंकि समुद्र जल नमकीन होता है जिसमें उसका घनत्व अधिक होता है। समुद्री जल जो होता है वो नम, उसका नम, नमकीन भी होता है और उसका घनत्व ज़्यादा होता है, इसलिए समुद्र में तैरना आसान हो जाता है। अगला है कथन ए, जब कोई जब कोई जहाज़ नदी से निकाल कर सागर में प्रवेश करता है तो वह ऊपर उठ जाता है और कारण दिया है सा, सागर के जल का घनत्व नदी के जल के घनत्व से अधिक है। तो इसका सही जो हो जाएगा ए आर दोनों सही है और आर जो है ए का सही व्याख्या करता है। उसके बाद है स्टैटिक्स साइंस यानी कि स्थित विज्ञान किससे संबंधित है। स्थित विज्ञान जो है वो विश्राम की स्थिति से संबंधित है। तो स्थित से ही आपको स्पष्ट हो जाएगा, स्पष्ट हो जाएगा कि स्थित विज्ञान किस चीज़ से संबंधित है, तो वो विश्राम से संबंधित है। अब है हमारा लाइट, जो आपकी एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है लाइट। अगला है, देखते हैं क्वेश्चन कि 320 से 400 एनएम, 200 से 280 एनएम और 280 से 320 एनएम और 400 से 600 एनएम में से वह विकिरण जिसमें ऊर्जा प्रति क्वांटम सर्वाधिक होती है। तो सर्वाधिक जो होती है ऊर्जा का क्वांटम वो आपका हो जाएगा 200 से दो दो सौ अस्सी एन एम में। सौर विकिरण दिखता है लगभग 400 से 700 एनएम पारस में और दृश्य प्रकाश का धैर्यमान प्रसार होता है 390 से 780 एनएम के बीच। मतलब दृश्य प्रकाश का जो धैर्यमान होता है उसका प्रसार 390 से लेके 780 एनएम के बीच होता है। अब है कि दृश्य स्पेक्ट्रम के तरंग दैर्ध्य की सीमा लगभग उनचालीस सौ एंगस्ट्रॉम से लेके छिहत्तर सौ एंगस्ट्रॉम होता है। किसका? दृश्य स्पेक्ट्रम के तरंग दैर्ध्य का। मानव आंख के दृश्य प्रकाश के जिस तरंग दैर्ध्य के लिए सर्वाधिक सुग्राही होता है वह है पचपन सौ एंगस्ट्रॉम। मानव आंख के लिए ये बहुत ही सुग्राही होता है। प्रकाश विकिरण की प्रकृति होती है तरंग एवं कण दोनों के समान। प्रकाश सीधी रेखा में चलता है और प्रतीत होता है प्रकाश का तरंगदैर्ध्य बहुत मोटा है। कॉस्मिक किरण, कॉस्मिक किरण, एक मिनट,
कॉस्मिक किरण, प्रकाश, इलेक्ट्रॉन तथा पराध्वनि तरंग वह है जिसका वेग अधिकतम होता है, तो वह प्रकाश में सबसे ज़्यादा वेग होता है। अगला है प्रकाश ध्वनि आकाशीय पिंडों का, प्रकाश ध्वनि आकाशीय पिंडों एवं रॉकेट में किसका वेग अधिकतम होता है? तो प्रकाश ध्वनि आकाशीय पिंड रॉकेट ये सब में सबसे ज़्यादा जो होता है प्रकाश का क्या होता है? प्रकाश का वेग अधिकतम होता है।
प्रकाश का शून्य का शून्यावकाश या निर्वात में वेग अनुमानता होता है three into ten to power eight metre per second. किसमें होता है? निर्वात में प्रकाश की चाल होता है। अगला है, प्रकाश का वेग अधिकतम होता है। तो प्रकाश का वेग अधिकतम किसमें होता है? निर्वात में होता है। कांच, निर्वात, जल एवं वायु में प्रकाश की गति न्यूनतम कांच में होती है और सबसे कम किसमें होती है? कांच में होती है और सबसे ज़्यादा निर्वात में होता है। सूर्य के प्रकाश को धरती की सतह पर पहुंचने में लगने वाला समय क्या है? आठ आठ मिनट तीन सेकेंड, यानी कि फोर्टी नाइन नाइन सेकेंड लगता है, यानी फोर हंड्रेड नाइन्टी नाइन सेकेंड लगता है। प्रकाश तरंगों के, प्रकाश तरंगों के वायु से कांच में जाने पर जो चर प्रभावित होता है वह तरंगदैर्ध्य और वेग है। जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो वह अपरिवर्तित रहती है उसकी आवृत्ति के कारण। उस किसके कारण अपरिवर्तित रहती है प्रकाश? तो उसकी आवृत्ति के कारण। जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में गमन करती है तो उसकी चाल बढ़ जाती है और वह अभिलंब से दूर हट जाती है। ये क्वेश्चन आप लोगों ने बहुत बार पढ़ा होगा, जिस जो स्टूडेंट साइंस लेके अगर पढ़ते होंगे तो physics में ये पढ़े होंगे और बहुत मज़ा आता था इस चैप्टर को पढ़ने में, लाइट चैप्टर को। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया संपादित होती है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया संपादित होती है प्रकाश के रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरण द्वारा। प्रकाश सजावट तथा विज्ञापन के लिए विसर्जन नलिकाएं में प्रयुक्त होने वाली गैस है नियॉन। कौन सा गैस है? नियॉन। अब है साबुन के पतले झाग में चमकदार रंगों का बनना परिणाम है बहुलतम परिवर्तन और व्यतिकरण का। प्रकाश तंतु यानी ऑप्टिकल फाइबर जिस सिद्धांत पर काम करता है वह है पूर्ण आभ्यंतर या आंतरिक परावर्तन। ऑप्टिकल फाइबर किस पर काम करता है? प्रकाश के आंतरिक परावर्तन पर। प्रकाश ऊर्जा का ऑप्टिकल फाइबर में संचरण पूर्ण आंतरिक परावर्तन के अनुप्रयोग द्वारा किया जाता है। परिघटना जिसका उपयोग ऑप्टिकल फाइबर में किया जाता है वह पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहलाता है। तंतु प्रकाशीय संचार में संकेत प्रभावित होता है प्रकाश तरंग के रूप में। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला है तंतु प्रकाशीय पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर आधारित है, बिल्कुल सही है। प्रकाशीय तंतु संचार तंत्र में ऊर्जा उपभोग अत्यधिक कम होता है, ये भी सही है। प्रकाश तंतु संचार रेडियो आवृत्ति अवरोध से मुक्त है, ये भी सही है। भारत में प्रकाशिक तंतु के निर्माण में रिलायंस उद्योग समूह संबद्ध है, तो ये स्टेटमेंट गलत है, यानी कि आपका सही आंसर हो जाएगा एक, दो और तीन। मरीजों के पेट के अंदर का परीक्षण करने हेतु डॉक्टरों द्वारा प्रयुक्त इंडोस्कोप का कार्य क्या है? तो इंडोस्कोप जो है वह प्रकाश के सकल आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है। अब है मरीचिका या मृग तृष्णा का कारण। यह जो है स्थलीय तापमान एवं प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण होता है। पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण मरीचिका की घटना होती है।
उसके बाद है पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है जब प्रकाश जाता है हीरे से कांच में। हीरे से कांच में जब प्रकाश जाता है तो प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहलाता है। एक कटा हुआ हीरा चमकता है पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। उचित रीति से कटे हीरे की असाधारण चमक का आधारभूत कारण है उसका अति उच्च अपवर्तन सूचकांक होता है। उसका स्टेटमेंट दिया है कि हीरा अपने ही आकार के अनुकारी कांच से अधिक झिलमिलाता है, सही है, और हीरे का अपवर्तनांक कांच के अपवर्तनांक से कम होता है, ये स्टेटमेंट गलत है। अगला है किसी वस्तु की त्रिविमीय प्रतिरूप को अंकित करता तथा पुनरावृत्ति करने का तकनीक का नाम होलोग्राफी कहलाता है। एक इलेक्ट्रॉनिक पुंज को फास्फोरस कोडेड पर्दे पर फोकस पर प्रतिबिंबों को पर्द पर जनित करना कहलाता है रोस्टर स्कैन। रमन प्रभाव का प्रकाश की उन किरणों से संबंध है जो आर पार जाती है सभी पारदर्शी माध्यम से। ध्वनि पुनरुत्पाद के लिए एक सीडी यानी कॉम्पैक्ट डिस्क ऑडियो प्लेयर में प्रयुक्त होता है लेजर बीमा का। लेजर बीम का प्रयोग होता है किसमें? रिप्रोड्यूसिंग के लिए कॉम्पैक्ट डिस्क और ऑडियो प्लेयर में। एक जब एक सीडी जब एक सीडी ऑडियो प्लेयर जिसको बोलते हैं, ऑडियो एवं वीडियो प्रणाली में प्रयुक्त होने वाली कॉम्पैक्ट डिस्क सूर्य के प्रकाश में देखी जाती है तो इंद्रधनुष के समान रंग दिखाई पड़ते हैं। इसकी व्याख्या की जाती है परावर्तन एवं विवर्तन के कारण, यानी कि रिफ्लेक्शन एंड डिफ्रैक्शन की घटना के आधार पर। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दीर्घ तरंग दैर्ध्य वाले प्रकाश का प्रकीर्णन लघु तरंग दैर्ध्य वाले प्रकाश से अधिक होता है। जल में दृश्य प्रकाश की गति निर्वात में 0.95 गुना होता है, होती है और रेडियो तरंग द्रुतगामी दोलायमान वैद्युत धाराओं से उत्पन्न होती है। ये सही है, ये दोनों स्टेटमेंट गलत है। और अतिचालन वाहनों का पता लगाने के लिए पुलिस डॉपलर के परिवर्तित लघु रेडियो तरंग का प्रभाव का उपयोग करती है, तो ये भी सही है। तो इसका स्टेटमेंट जो है वो तीन और चार सही है। अगला स्टेटमेंट दिया है, कथन में दिया है कि एक चलचित्र में पूरी फिल्म के एक सिरे से दूसरे सिरे तक सामान्यतः 24 फ्रेम प्रति सेकंड प्रक्षेपित किए जाते हैं। और कारण दिया हुआ है, कथन तो सही है, कारण देखते हैं कारण में क्या है कि आंख की रेटिना पर निर्मित प्रतिबिंबित उत्तीपन हटाने के बाद 1.1 सेकेंड तक बना रहता है, ये गलत है। तो आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि ये कितने सेकेंड तक कोई भी प्रतिबिंब हमारे आंख पर रेटिना पर बना रहता है। अगला क्वेश्चन है, दूरदर्शन के संकेत एक निश्चित दूरी के बाद नहीं मिल सकते हैं क्योंकि पृथ्वी के सतह वक्राकार है।
दूरदर्शन प्रसारण में श्रव्य संकेतों का प्रक्षेप करने के लिए प्रयुक्त तकनीक है आवृत्ति मॉडुलन। दृष्टि पटल यानी रेटिना पर जो चित्र बनता है वह वस्तु से छोटा और उल्टा होता है। अभिनेत्र लेंस द्वारा किसी वस्तु का जो प्रतिबिंब रेटिना पर बनाया जाता है वह उल्टा और वास्तविक होता है, अभिनेत्र द्वारा जो बनता है। और एक आंख की अपेक्षा दो आंखों का होना अधिक उपयुक्त है क्योंकि इस कारण से दूरी व गहराई का एहसास होता है। अगला क्वेश्चन है कि सूर्य ग्रहण के दौरान सूर्य को सीधे देखने से आंख में अपरिवर्तनीय क्षति पहुंचती है, इसका कारण है अल्ट्रावायलेट प्रकाश। किसी तारे का रंग दर्शाता है उसके टेम्परेचर को, उसका ताप को। <clears throat> वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का कारण धूलकण है। वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का कारण क्या है? धूलकण है। अब निम्नलिखित पर विचार कीजिए। यदि मैजेंडा रक्तभाम नील नील लोहित बोलते हैं और पीले रंग का दो वृत्त एक दूसरे को काटते हैं तो प्रतिच्छेदित क्षेत्र का रंग लाल होगा, यह सही है। यदि रसायन यानी हरिताभ नीला और मैजेंडा रक्ताभ नीला लोहित रंग दो वृत्त एक दूसरे को काटते हैं तो प्रतिच्छेदित क्षेत्र का रंग नीला होगा, तो ये भी सही है, ये दोनों बिल्कुल सही है। अगला देखते हैं, <clears throat> प्रकाश का रंग निर्धारण होता है उसके तरंग दैर्ध्य पर। प्रकाश का रंग किस पर निर्धारित होता है? उसके तरंग दैर्ध्य पर। सबसे लंबा तरंग दैर्ध्य किसका होता है? लाल का होता है। और सबसे कम वेवलेंथ तरंग दैर्ध्य वाला प्रकाश बैंगनी होता है। और दृश्य वर्ण क्रम में सबसे कम तरंग दैर्ध्य वाला रंग बैंगनी का होता है। नीला प्रकाश, हरा प्रकाश, लाल प्रकाश, पीला प्रकाश में से उच्चतम ऊर्जा होती है नीला प्रकाश का। उच्चतम ऊर्जा किसका होता है? नीला प्रकाश का। कथन ए में दिया है कि जब प्रकाश के दृश्य वर्ण क्रम में लाल प्रकाश हरे प्रकाश की अपेक्षा अधिक ऊर्जस्वी होता है, ये स्टेटमेंट गलत है, ज़्यादा नहीं होता है, कम होता है वो। और आर में दिया है कि लाल प्रकाश का तरंगदैर्ध्य हरे प्रकाश के तरंगदैर्ध्य से अधिक होता है, तो ये सही है। लाल प्रकाश तरंगदैर्ध्य जो होता है वो सबसे ज़्यादा होता है। अगला है कि सफ़ेद प्रकाश में उपस्थित हरा, लाल, बैंगनी और नारंगी रंग में से सीसा के प्रिज्म द्वारा सबसे कम विचलित होगा लाल। सभी कलर में सबसे ज़्यादा लाल विचलित होगा सीसा पर। हमें वास्तविक सूर्योदय से कुछ मिनट पूर्व सूर्य दिखाई देने का कारण प्रकाश का अपवर्तन है। क्षितिज के समीप सूर्य एवं चंद्रमा के दीर्घवृत्ताकार दिखाई देने का कारण अपवर्तन है। सूर्य के प्रकाश के अदृश्य भाग से प्रकाश संश्लेषण किया जा सकता है कुछ बैक्टीरिया द्वारा। किसके द्वारा प्रकाश संश्लेषण किया जा सकता है? तो बैक्टीरिया द्वारा। ट्रैफिक सिग्नल में लाल प्रकाश प्रयुक्त होता है क्योंकि इसकी तरंग दैर्ध्य सर्वाधिक होती है, इसलिए।
अगला है स्टेटमेंट में ए में दिया है कि खतरे का सिग्नल लाल रंग से बनाया जाता है और लाल रंग का प्रकीर्णन सबसे कम होता है। तो ए आर दोनों सही है, लेकिन आर जो है ए का सही व्याख्या नहीं है। खतरे में सिग्नल लाल में इसलिए प्रयोग किया जाता है कि उसका तरंग दैर्ध्य जो होता है सबसे ज़्यादा होता है, इसीलिए। अगला क्वेश्चन है, cobalt oxide, cupric oxide, ferric oxide तथा निकेल ऑक्साइड में वह जो कांच को गहरा नीला रंग प्रदान करता है वो कोबाल्ट ऑक्साइड है। कोबाल्ट ऑक्साइड जो है वो गहरा नीला, निकेल में गहरा नीला रंग प्रदान करता है। आकाश नीला लगता है क्योंकि लघु तरंग दीर्घ तरंगों की अपेक्षा वायुमंडल द्वारा अधिक प्रकीर्णन होता है। खतरे के संकेतों के लिए लाल प्रकाश का प्रयोग किया जाता है क्योंकि इसका प्रकीर्णन सबसे कम होता है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो आकाश के नीला दिखने का कारण प्रकाश का प्रकीर्णन है, बिल्कुल सही। इंद्रधनुष के सात रंग का उदाहरण प्रकाश का प्रकीर्णन, ये गलत है। सूर्योदय के समय सूर्य लाल दिखने का कारण प्रकाश का प्रकीर्णन है, तो ये सही है, ये दोनों सही है। ए जो है गलत है। प्रकाश इंद्रधनुष का कारण प्रकाश का आंतरिक परावर्तन है, मतलब आंतरिक, आंतरिक और पूर्ण परावर्तन दोनों है। सूर्यास्त तथा सूर्योदय के समय सूर्य के लाल रंग का प्रतीत होना कारण है प्रकाश के प्रकीर्णन का। सूर्यास्त के समय और सूर्योदय के समय लाल रंग का प्रतीत होना क्या कारण है? प्रकाश का प्रकीर्णन। अंतरिक्ष यात्री को आकाश का रंग दिखाई देता है काला। जब अधिक ऊंचाई पर वायुयान से आकाश को देखा जाता है तो वह काला दिखाई पड़ता है। कैसा दिखाई पड़ता है? काला। समुद्र नीला प्रतीत होता है आकाश के परावर्तन तथा जल के कणों के द्वारा प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। हमें हरी घास का रंग हरा दिखाई देता है क्योंकि यह हरे रंग के प्रकाश को हमारी आंखों में प्रवर्तित करती है, इसीलिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब है तो प्लीज़ आप लोगों को अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ आप लोग हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को Subscribe जरूर कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। आपके दरोगा के एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और जिन लोगों ने अभी तक ये सोच रहे होंगे कि book एक बार और कंप्लीट कर लेते हैं, प्लीज़ आप लोग ये सोचे बिल्कुल नहीं और क्विक revision यहाँ से कर सकते हैं क्योंकि अभी यही आपको काम आ सकता है। ठीक है, तो अगला है प्रसारी विश्व की संकल्पना आधारित है। प्रसारी विश्व की संकल्पना जो आधारित है वो डॉपलर के प्रभाव पर आधारित है। उसके बाद है, मान लीजिए पृथ्वी से पश्चिमगामी हो रहे एक रॉकेट यान की चाल प्रकाश के वेग का दो बटा दस है, तो रॉकेट यान में स्थित यात्रियों को जो प्रकाश नीला दिखाई दे रहा है वह पृथ्वी पर स्थित प्रक्षेपों को दिखाई देगा पीले रंग का। कैसा दिखाई देगा? पीले रंग का। अब है कि किसी उत्तल दर्पण द्वारा अनंत तथा दर्पण के ध्रुव P के बीच रखे बिंब के प्रतिबिंबित की प्रकृति होगी आभासी और सीधा। कह रहा है कि जब उत्तल दर्पण है वो अनंत तथा दर्पण के ध्रुव जो है वो P पर किसी वस्तु के बीच में रखा गया है तो वस्तु का जो प्रतिबिंब होगा वो कैसा होगा? तो वस्तु का जो प्रतिबिंब होगा वो आभासी और सीधा होगा। कार के पीछे के यातायात के दृश्य अवलोकन के लिए पृष्ठ दृष्टि दर्पण के रूप में प्रयोग होता है तो उत्तल दर्पण का।
हम लोग बस पीछे की वस्तु को जो देखने के लिए जो गाड़ी में शीशा लगा होता है उसमें किसका यूज करते हैं? उत्तल दर्पण का। अब है कि दाढ़ी बनाने के लिए काम आता है अवतल दर्पण। धूप से बचने के लिए छाते में रंग संयोजन जो सबसे उचित है वो है ऊपर उजला नीचे काला। <clears throat> अगला है खगोलीय दूरदर्शी से बना प्रतिबिंब होता है काल्पनिक और बड़ा। खगोलीय दूरदर्शी से जो प्रतिबिंब होता है वो काल्पनिक काल्पनिक और बड़ा बनता है। जब दो समानांतर समतल दर्पण के बीच कोई वस्तु रख दी जाती है तो बनने वाले प्रतिबिंब की संख्या अनंत हो जाती है। क्या हो जाती है? अनंत हो जाती है। प्रकाश के एक बिंदु स्रोत को दो समानांतर समतल दर्पणों के माध्यम से रखने पर बनेंगे अनंत प्रतिबिंब। कैसा बनेंगे? अनंत प्रतिबिंब बनेंगे। जब किसी दर्पण को थीटा कोण से घूर्णित किया जाए तो प्र, तो परिवर्तित किरण का घूर्णन टू थीटा हो जाएगा, मतलब दो गुना हो जाएगा। अगला है स्टेटमेंट दिया है, कथन ए में है कि यातायात संकेतों पर जड़ी हुई कांच की छोटी छोटी मणिकाओं उन पर प्रकाश पड़ने पर तेजी से चमकने लगती है, चमकने लगती है। तो ये जो है बिल्कुल सही है। और प्रकाश पूर्णतः परिवर्तित होता है जब आपतन कोण एक निश्चित क्रांतिक कोण से अधिक हो जाता है एवं अपेक्षाकृत सघन माध्यम से गुजरता हुआ प्रकाश के अपेक्षाकृत विरल विरल माध्यम में परिवर्तित हो जाता है। तो इसका जो सही आंसर है वो दिया हुआ है कि ए आर और दोनों सही है और आर जो है ए का सही स्पष्टीकरण है, आर जो है ए का सही स्पष्टीकरण है। प्रकाश का वर्ण विक्षेपण संभव है प्रिज्म द्वारा। प्रकाश का वर्ण विक्षेपण किसके द्वारा होता है? तो प्रिज्म द्वारा होता है। अब है प्रकाश में सात रंग होते हैं, रंगों को अलग अलग करने का तरीका है एक प्रिज्म से रंगों को अलग अलग किया जा सकता है। इंद्रधनुष के रंगों का सही क्रम क्या है? तो बैगनी, जामुनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी और लाल। अगला है जब धूप वर्षा की बूंदों पर गिरती है, जब धूप जब धूप वर्षा की बूंदों पर गिरती है तो इंद्रधनुष बनता है। इसके लिए जो भौतिक परिघटनाएं जिम्मेदार है वो है परिक्षेपण यानी परावर्तन, अपवर्तन और आंतरिक परावर्तन, ये तीनों होता है। नीला, हरा, पीला तथा लाल रंग में इंद्रधनुष के मध्य में दिखाई देता है हरा। नीला, हरा और पीला और लाल, इस चारों के मध्य में क्या होता है? हरा होता है। इंद्रधनुष के दोनों सीमांत वर्णपट होते हैं बैगनी और लाल। कैसे होते हैं? बैगनी और लाल। दोपहर के 12 बजे किस दिशा में इंद्रधनुष दिखाई देगा? तो दोपहर के 12 बजे इंद्रधनुष दिखाई देता ही नहीं है। अगला क्वेश्चन है कि कथन ए में दिया है कि एक छड़ी को जल में तिरछी स्थिति में डुबाया गया।
यदि बगल से देखा जाए तो छड़ी छोटी और जल की सतह से झुकी हुई प्रतीत होती है। ये स्टेटमेंट सही है। आगे देखते हैं, अगला स्टेटमेंट आर में है कि छड़ी से आने वाला प्रकाश जल अणुओं से प्रकीर्णित होकर छड़ी के छोटे, छोटी एवं झुकी हुई होने का आभास देता है। तो इसमें दिया है कि ए सही है, लेकिन आर जो है वो गलत है, ठीक है। तो ये आर गलत है, ए सही था। अगला है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यदि कोई व्यक्ति पानी भरी बाल्टी में पड़े एक सिक्के को देखता है तो उसको सिक्का अपना वास्तविक स्थल से अपेक्षाकृत निकट लगेगा। ऐसा हो सकता है क्या? तो ये बिल्कुल सही है। यदि जल के अंदर कोई व्यक्ति जल तल से ऊपर एक सिक्के को देखता है तो उसका सिक्का अपने वास्तविक स्थल के अपेक्षाकृत अधिक ऊंचाई पर लगेगा। तो कह रहा है कि उपयुक्त कथने में से कौन सा कथन सही है? तो ये दोनों कथन बिल्कुल सही है। अगला है, जल के अंदर वायु का बुलबुला व्यवहार करता है। जल के अंदर वायु का बुलबुला जो है वो अपसारी लेंस या अवतल लेंस जैसा व्यवहार करता है। किसी व्यक्ति का पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए एक समतल दर्पण की न्यूनतम ऊंचाई होनी चाहिए व्यक्ति की ऊंचाई से आधा। डेढ़ मीटर लंबे व्यक्ति यानी डेढ़ मीटर लंबे व्यक्ति को अपना खड़ा संपूर्ण प्रतिबिंब देखने के लिए आवश्यक दर्पण न्यूनतम लंबाई कितनी होनी चाहिए? तो डेढ़ मीटर का आधा हो जाएगा 0.75 मीटर। एक समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या अनंत होती है। एक समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या कैसी होती है? अनंत होती है। दूरदृष्टि निवारण के लिए काम में लाते हैं उत्तल लेंस को। दूरदृष्टि दोष वाले व्यक्ति के संबंध में सही कथन नहीं है। इस दोष को ठीक करने के लिए अवतल लेंस का उपयोग किया जाता है। ये स्टेटमेंट सही नहीं है। उन दूरदृष्टि वाले के लिए उत्तल लेंस का उपयोग किया जाता है। निकट दृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए उपयोग में लाया जाता है नदोत्तर कनकेव या कनकेव भी इसको कहते हैं, अवतल लेंस का। किसका? अवतल लेंस का। और निकट दृष्टि दोष जिसको मायोपिया कहते हैं को ठीक करने के लिए अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। तो कभी-कभी मायोपिया का कारण जब पूछता है कि निकट दृष्टि दोष से क्या कहते हैं तो मायोपिया कहते हैं। एक व्यक्ति तीव्र प्रकाश क्षेत्र से अंधेरे कमरे में प्रवेश करता है तो उसे कुछ समय के लिए स्पष्ट दिखाई नहीं देता है, बाद में धीरे-धीरे उसे चीज़ दिखाई देने लगती है। इसका कारण क्या है? तो हमारा जो आँख का पुतली है वो क्या करता है कि बाहरी आकार को अपने आँख में प्रवर्तित कर लेता है। जो रोडोस्पिन का विरंजक व पुनः विरंजन होना आँखों के अंधेरे के प्रति कुछ समय अनुकूलित होना है, तो वो अंदर आने के बाद उसको कुछ समय लगता है, इसीलिए हमें सामान जो है वो क्लियर नहीं दिखता है। पढ़ने में काम आने वाला ग्लासेस बनते हैं उत्तल लेंस से। स्टडी ग्लास जो होता है उसमें क्या लगता है? उत्तल लेंस का उपयोग किया जाता है। आँख में संकेंद्रण होता है लेंस की उत्तलता में परिवर्तन द्वारा। सही कथन है। एक छोटे छिद्र वाला उत्तल दर्पण डॉक्टरों द्वारा रोगियों के कान, नाक, गले की जांच के लिए प्रयोग में लाया जाता है।
अगला है कि खोज बत्ती यानी सर्च लाइट में दर्पण जो प्रयुक्त होता है वह अवतल या नदोत्तर दर्पण का, अवतल का ही नाम नदोत्तर है। समान फोकस दूरी वाले कांच के दो लेंस जिनमें एक उत्तल है और दूसरा अवतल है, एक दूसरे से सटाकर रखे गए इस युग को व्यवहार करेगा कांच की समतल चादर की भांति। उसके बाद है स्पष्ट दृष्टि दोष की न्यूनतम दूरी क्या होती है? 25 सेंटीमीटर होती है। आंख के लेंस की फोकस दूरी परिवर्तित होती है सिलियरी मांसपेशियों के शिथिलन संकुचन से। लेंस की शक्ति डायाप्टर से मापी जाती है। यदि किसी ऐनक के लेंस का पावर प्लस टू डायाप्टर हो तो इसके फोकस की दूरी क्या हो जाएगी? इसके फिफ्टी सेंटीमीटर हो जाएगी। धूप के चश्मे की पावर होती है जीरो डायाप्टर, मतलब उसमें कोई पावर नहीं होता है। F twenty two, F twenty two बराबर वन बाई टेन दिया हुआ है, एफ बराबर दिया हुआ है, एफ सिक्सटीन बराबर one by one hundred twenty five दिया हुआ है और एफ एट बराबर दिया हुआ है one hundred one by one hundred two fifty एवं एफ फाइव बराबर दिया हुआ, एफ फाइव सिक्स बराबर दिया हुआ वन बाई वन थाउजेंड में से कमरे के द्वारक और कपाट गति को जो सहयोग अधिकतम उद्भासन होने देगा वो कौन होगा? तो वो जो होगा वो F twenty two by one by sixteen हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आंख की रेटिना के परंपरागत कैमरा के जिस भाग से तुलना की जा सकती है वह फिल्म है। मनुष्य की आंख में किसी वस्तु का प्रतिबिंब जिस भाग पर बनता है वह दृष्टि पटल यानी रेटिना कहलाता है। किसी अपारदर्शी वस्तु का रंग उस रंग का कारण होता है जिसे वह परावर्तित करता है। एक रंगीन टेलीविजन में तीन आधारभूत रंगों के मिश्रण से रंग बनते हैं, वो लाल, हरा और नीला होता है। रंगीन टेलीविजन जो बनता है वो लाल, हरा और नीला को मिलाकर। जब लाल, नीले और हरे प्रकाश का पुंज एक स्थान पर पड़ता है तब प्रकाश का रंग सफेद हो जाता है। क्या हो जाता है? सफेद हो जाता है। काला, हरा, लाल तथा नीला से प्राथमिक रंग नहीं है। कौन? काला प्राथमिक रंग नहीं है। तीन मूल रंग है, नीला, हरा और लाल। सूरज के प्रकाश में रंगों की संख्या सात होती है। सूरज के प्रकाश में उपस्थित रंगों के संदर्भ में हरा, भूरा, लाल तथा नीले रंगों का विषम भूरा होता है। ये सब तो होता है बट ब्राउन नहीं होता है। अगला है निम्नलिखित परिघटनाओं पर विचार कीजिए। तो परिघटना दिया हुआ है कि गोधूलि से सूरज का अमाप अमाप होता है, उष्मा काल में सूरज का रंग, उषा का उषा काल में चंद्रमा का दिखना, आकाश में तारे का टिमटिमाना, आकाश में ध्रुव तारे का दिखना। उपयुक्त में से दृष्टि भ्रम है कौन सा? तो दृष्टि भ्रम जो है वो एक, दो और चार है। एक, दो और चार, गोधूलि से सूरज का आप आमाप, उषा काल में सूरज का रंग और आकाश में तारों का टिमटिमाना, ये जो है दृष्टि भ्रम है। अगला है कथन एक में देख स्टेटमेंट दिया है कि कृष्ण छिद्र एक ऐसा खगोलीय अस्तित्व, अस्तित्व है जिसे दूरबीन से नहीं देखा जा सकता है। तो ए जो बिल्कुल सही है। और कृष्ण छिद्र पर गुरुत्वीय क्षेत्र इतना प्रबल होता है कि वह प्रकाश को भी बज, बजने से निकाल लेती है। तो ए आर दोनों सही है और आर जो है ए का स्पष्टीकरण, आर जो है वो ए का स्पष्टीकरण है। ठीक है, कथन ए में फिर दिया हुआ है कि अंतरिक्ष, अंतरिक्ष आधारित सौर ऊर्जा को ऐसा सुझाया जाता है कि राष्ट्रीय लक्ष्य बनना चाहिए। और कारण में दिया है कि S S, S B S P की आपूर्ति वर्ष में बिना रुके 99% है और इसके अलावा ऊर्जा की बहुआयात उपलब्धता है। तो ए और आर दोनों सही है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। अब है हमारा थर्मोडायनामिक्स, उष्मा एवं उष्मा गतिकी, तो इसे करते हैं। पहला है संवहन द्वारा उष्मा का रूपांतरण हो सकता है गैस एवं द्रव में। उष्मा का रूपांतरण गैस से द्रव में होता है। 100 डिग्री से वाष्प द्वारा उत्पन्न जलन उसी ताप के पानी द्वारा उत्पन्न जलन से अधिक गंभीर होती है क्योंकि वाष्प द्वारा अधिक उष्मा दी जाती है। भाप से हाथ, हाथ अधिक जलता है अपेक्षाकृत उपल, उबलते जल से क्योंकि भाप में गुप्त उष्मा जो होती है अधिक होती है। अगला है एक ग्राम बर्फ को जीरो डिग्री टेम्परेचर से वाष्प में हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तापक्रम तक ले जाने के लिए आवश्यक उष्मा कितना हो जाएगा? 720 कैलोरी होगा। सेंटीग्रेड एवं फ़ारेनहाइट तापक्रम समान रहते हैं 40 डिग्री पर। वह बिंदु जिस पर फ़ारेनहाइट तापक्रम सेंटीग्रेड तापक्रम को दुगुना होता है वह है 160 सेंटीग्रेड सेल्सियस। एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का ताप कितना होता है? तो 36.9 डिग्री सेल्सियस होता है। केल्विन के मान में मानव शरीर का टेम्परेचर 310 केल्विन होता है और मानव शरीर का सामान्य टेम्परेचर फ़ारेनहाइट में होता है वो 98.4 फ़ारेनहाइट होता है और इसके बराबर सेल्सियस में 36.89 डिग्री सेल्सियस हो जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है। सेल्सियस स्केल पर मानव शरीर का टेम्परेचर 36.9 डिग्री होता है। फ़ारेनहाइट के पैमाने पर तापमान 200 फ़ारेनहाइट का मान सेल्सियस के पैमाने पर होगा तिरानवे पॉइंट तीन डिग्री सेल्सियस। उसके बाद है कि 40 डिग्री सेल्सियस का मान फ़ारेनहाइट स्केल पर कितना हो जाएगा? 104 फ़ारेनहाइट हो जाएगा और 50 डिग्री सेल्सियस मान का फ़ारेनहाइट स्केल पर 122 फ़ारेनहाइट हो जाएगा। माना कि औसत टेम्परेचर सेंटीग्रेड तथा फ़ारेनहाइट एफ हो तो सी तथा एफ यदि
सी एफ का संबंध तो एफ बराबर nine by five Celsius plus thirty two हो तो एफ और सी का संबंध होगा। तो एफ और सी का जो संबंध होगा यहाँ पे दर्शाया हुआ कि एफ बराबर एफ बराबर nine by five C plus thirty two Celsius जितना होगा वो दिया जाएगा। उसके बाद है ठंडे देशों में पारा के स्थान पर अल्कोहल को तापमापी द्रव के रूप में वरीयता दी जाती है क्योंकि अल्कोहल का द्रव्यमान निम्नतर होता है। स्वचालित इंजनों हेतु हिमरोधी के तौर पर प्रयुक्त होता है एथिलीन ग्लाइकॉल का। किसका? एथिलीन ग्लाइकॉल का। परम शून्य ताप है सैद्धांतिक रूप से न्यूनतम और संभवतः टेम्परेचर जीरो केल्विन या माइनस दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह डिग्री सेल्सियस होता है। गर्म करने से विस्तांतरण पदार्थ का घनत्व घटा देता है। क्या करता है? पदार्थ का घनत्व घटा देता है। जब बर्फ पिघलती है तब आयतन क्या हो जाता है? बढ़ जाता है। अब है समय की दृष्टि से द्रव पी और क्यू के ताप ओ डिग्री सेंटीग्रेड से हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड तक उतार चढ़ाव नीचे की आरेख में दिखाया गया है। एक मिनट से छोटा कर देते हैं, आरेख समझ में आएगा। देख सकते हैं आप लोग कि हंड्रेड से जीरो डिग्री तक आरेख को दिखाया गया है। तो इसमें सही कथन पूछा जा रहा है, तो इसका सही कथन जो हो जाएगा वो हो जाएगा क्यू का ताप। क्यू का ताप जो होगा वो पी के ताप की तुलना हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पर तेजी से पहुंचेगा। ठीक है, यहाँ वो तेजी से पहुंचेगा पी की अपेक्षा क्यू। अगला है थर्मोसिस्ट संबंधित है, तो थर्मोसिस्ट का संबंध जो है वो किससे है? तापक्रम से है। थर्मोस्टेट यानी कि ताप अस्थायी का प्रयोजन होता है टेम्परेचर को स्थिर रखना। थर्मोस्टेट का क्या काम होता है कि टेम्परेचर को कंट्रोल करना। रेफ्रिजरेटर में थर्मोस्टेट का कार्य एक समान तापमान को बनाए रखना है। रेफ्रिजरेटर में खाद्य पदार्थ ताज़ा रखने हेतु सुरक्षित तापमान कितना हो जाएगा? चार डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। जब सीले बिस्कुटों को थोड़ी देर के लिए फ्रिज के अंदर रख जाता है तो वह कुरकुरे हो जाते हैं, क्योंकि फ्रिज के अंदर आर्द्रता कम होती है, इसीलिए अतिरिक्त नमी अवशोषित हो जाती है। जब कोई बिस्किट सील पैक होता है उसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज के अंदर रखा जाता है तो वो कुरकुरे हो जाते हैं, क्योंकि उसका आर्द्रता जो होता है वो कम हो जाता है और नमी अवशोषित हो जाती है। इसके बाद है ए कि बर्फ का टुकड़ा पेय को ठंडा बना देता है और आर में दिया है कि बर्फ के पिघलने के लिए पेय से गुप्त उष्मा लेता है जिससे पेय ठंडा हो जाता है। तो इसमें जो है ए और आर दोनों सही है, ए जो है आर का सही व्याख्या है। अगला स्टेटमेंट पढ़ते हैं। कथन ए में दिया है कि बड़े शीतगृह संयंत्र प्रशीतक के रूप में अमोनिया का उपयोग करते हैं, जबकि घरेलू प्रशीतक क्लोरोफ्लोरोकार्बन का उपयोग करते हैं।
तो ए तो सही है। और आर में देखते हैं क्या है, अमोनिया को कम दाब एवं परिक्षेप ताप पर द्रवित किया जाता है, तो ये गलत है, स्टेटमेंट सिर्फ ए सही है। अगला है कथन ए में कि यदि फ्रीजर पर बर्फ की इकट्ठी होती है तो रेफ्रिजरेटर पर शीतलन बुरी तरह प्रभावित हो जाता है, ए सही है। अब बर्फ एक दुर्बल चाल दुर्बल चालक है, तो ये दोनों सही है। ए आर जो सही है और आर ए का सही स्पष्टीकरण भी है। अब है शीशे की छड़ जब भाप में रखी जाती है तो इसकी लंबाई बढ़ जाती है, साथ ही उसकी चौड़ाई भी क्या होती है, बढ़ती है। जब भाप में किसी शीशे को छड़ के रखेंगे तो उसकी लंबाई तो बढ़ेगी ही, साथ में उसकी चौड़ाई भी बढ़ जाएगी। अब दिया है कि नीचे दिए गए एक धातु गोलक धातु वलय के चित्रों पर ध्यान दीजिए। ये गोलक है और ये वलय है, तो पत्ती से बने धातु वलय के छिद्र में धातु गोलक भर सकता है। यदि गोलक को गर्म करें तो अटक जाता है, यदि धातु वलय को गर्म करें तो गोलक निकल जाएगा, क्योंकि तापमान से प्रसार के कारण वलय का व्यास बढ़ जाता है। किस क्या होता है, टेम्परेचर के कारण वलय का जो व्यास है वो बढ़ जाता है। अगला क्वेश्चन है कि दो धातु ए और बी की पट्टियों एक साथ मजबूती से जुड़ी हुई है, ठीक है। ए और बी देख रहे हैं कि दोनों जुड़ा हुआ है, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। तो गर्म करने पर ए बी से अधिक फैलती है, ए जो है वो बी की अपेक्षा ज़्यादा फैलती है। यदि इस जुड़ी हुई पट्टी को गर्म किया जाए तो यह रूप ग्रहण कर सकती है। किस तरीके का देख सकते हैं नीचे, वो जो हो जाएगा इस तरीके का बन जाएगा जब दोनों को साथ में गर्म करेंगे तो। कथन ए में दिया है कि तांबे के टुकड़े को तथा कांच के टुकड़ों को एक ही तापमान पर गर्म किया गया, उसके बाद स्पर्श करने पर तांबे का टुकड़ा कांच के टुकड़े की अपेक्षा अधिक गर्म लगता है, तो ये सही है। और तांबे का घनत्व कांच के घनत्व से अधिक होता है, तो ये भी सही है। और आर जो है वो ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि ठंडे के दिनों में लोहे के गुटके और लकड़ी के गुटके को प्रातःकाल में छुए तो लोहे का गुटका ठंडा लगता है, क्योंकि लकड़ी की तुलना लोहा जो होता है वो उष्मा का चालक होता है। यदि हवा का तापमान बढ़ता है तो उसकी जलवाष्प ग्रहण करने की क्षमता बढ़ जाती है। क्या हो जाती है क्षमता उसकी? बढ़ जाती है। अब है कि तेज हवा वाली रात्रि में ओस नहीं बनती है, क्योंकि बाष्पीकरण की दर तेज होती है, इसीलिए ओस नहीं बनता है। सही कथन नहीं है। एयर कंडीशनर और एयर कूलर दोनों आर्द्रता को नियंत्रित करते हैं, ये स्टेटमेंट सही नहीं है। कमरे में लगा हुआ वातावरणीकुलित नियंत्रित करता है किसको? आर्द्रता और टेम्परेचर को। हमारे क-, अपने कमरे में जो एसी लगता है वो किसको कंट्रोल करता है? तो आर्द्रता और टेम्परेचर को। डेजर्ट कूलर द्वारा शीत शीतलन आधारित है वाष्पन शीतलन पर। कमरे को ठंडा किया जा सकता है संपृक्त गैस को छोड़ने से। गीले कपड़े सबसे लम, सबसे जल्दी सूख जाएगा कम आर्द्रता और अधिक टेम्परेचर पर।
जब पानी में नमक मिलाया जाता है तो क्वथनांक बढ़ जाता है और जमाव बिंदु उसका घट जाता है। जब पानी में साधारण नमक मिलाया जाता है तो पानी का क्वथनांक बिंदु और हिमांक बिंदु बढ़ेंगे और घटेंगे। क्वथनांक बिंदु बढ़ जाएगा और हिमांक बिंदु घट जाएगा जब साधारण नमक पानी में मिलाया जाएगा तब। अब है स्टेटमेंट में दिया है कि ऊंचाई वाले स्थानों पर भोजन पकाने के लिए उसमें नमक मिलाया जाता है, तो ए सत्य है, और ऊंचाई वाले स्थान पर टेम्परेचर का टेम्परेचर कम होता है, तो ए आर दोनों सत्य है, लेकिन आर ए का सही व्याख्या नहीं है। थर्मल बोतल में पेय पदार्थ को कुछ समय तक उसी ताप पर रखने के लिए दीवारों का परत लगाई जाती है, किसकी? रजत परत लगाई जाती है। थर्मोफ्लास्क में लगे सम, लंबे समय तक तरल गर्म या ठंडा रहता है क्योंकि उसमें संचालन, संवहन, विकिरण द्वारा ऊष्मा की कोई हानि या प्राप्ति नहीं होती है, इसलिए थर्मस में कोई भी चीज़ जल्दी देर, ज़्यादा देर तक गर्म रह सकता है। गर्मियों में सफ़ेद कपड़े पहनना ज़्यादा आरामदेह होता है क्योंकि वो अपने ऊपर पड़ने वाली सारी ऊष्मा को परावर्तित कर देते हैं। उसके बाद है कथन ए में दिया हुआ है कि जाड़े में पहनने के लिए हम सफ़ेद कपड़ों को, को वरीयता देते हैं, यानी उसे कम पहनते हैं, और सफ़ेद कपड़े ऊष्मा के अच्छे परावर्तित होते हैं। तो इसमें दिया है कि ए भ्रामक है किंतु आर सत्य है। आर जो है बिल्कुल सत्य है, ए ऐसा कुछ है नहीं, जाड़े के दिनों में ज़रूरी नहीं है कि हम लोग सफ़ेद कपड़ा पहनना ही नहीं चाहते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। उसके बाद है कथन ए में है कि हल्के रंगीन कपड़ों को गर्मी में वरीयता दी जाती है और हल्के रंग ऊष्मा को कम अवशोषित करता है, तो ए आर दोनों सही है और आर ए का सही स्पष्टीकरण भी है। पसीने का मुख्य उपयोग है शरीर के ताप को नियंत्रित रखने के लिए। पसीना जो है वो टेम्परेचर को नियंत्रित रखता है। गर्म मौसम में पंखा चलने से आराम महसूस होता है क्योंकि हमारा पसीना तेजी से वाष्पीकृत होता है। मिट्टी के घड़े में जल ठंडा रहता है वाष्पीकरण के कारण। एक विशेष दिन समय शुरू में 48 डिग्री और शिमला सॉरी चूरू में 48 डिग्री और शिमला में 24 डिग्री टेम्परेचर था। सभी रूपों में समान धातु को दो प्यालों में पानी चूरू में 95 डिग्री सेल्सियस व शिमला में 71 डिग्री सेल्सियस पर रखा गया। दोनों में से वह प्याला जो कमरे के तापमान पर पहले पहुंचेगा, तो इसका सही आंसर होगा कि तापांतर समान होने के कारण दोनों प्याले कमरे के तापमान पर ही सम, एक ही समय में पहुंचेंगे। अब है ग्रीष्म काल में ग्रीष्म काल में आर्द्रता का अनुभव होता है जब मौसम उमस वाला होता है, ठीक है। उसके बाद है शुष्कता दशा संदर्भित है निम्न आर्द्रता से।
कथन ए में दिया है कि ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ जल का क्वथनांक बिंदु घटता है, तो ये सही है, और ऊंचाई के साथ वायुमंडलीय दाब बढ़ता है, ये गलत है। तो ऊंचाई के साथ वायुमंडलीय दाब भी घट जाता है। अगला है, वायुमंडल हमारे ऊपर बहुत अधिक दबाव डालता है, परंतु हम इसका अनुभव नहीं करते हैं क्योंकि हमारा रक्त वायुमंडल के दबाव से कुछ अधिक दबाव डालता है, इसलिए हम उसे अनुभव नहीं कर पाते हैं। कथन में दिया है कि तापमान में वृद्धि के साथ ग्लिसरीन की श्यानता बढ़ जाती है, तो ये जो है गलत है। तापमान में वृद्धि अणुओं की गतिज ऊर्जा को बढ़ा देती है, ये सही है। टेम्परेचर में वृद्धि जो वृद्धि जो है वो क्या करती है, अणुओं का काइनेटिक एनर्जी को बढ़ा देता है। अब है कि प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पकता है क्योंकि अधिक दाब पर पानी अधिक तापक्रम पर उबलने लगता है, इसलिए खाना जल्दी पक जाता है। प्रेशर उसके बाद है प्रेशर कुकर में खाना शीघ्रतापूर्वक बन जाता है क्योंकि बढ़ा हुआ क्वथनांक को और बढ़ा देता है, इसीलिए कथन ए में है कि प्रेशर कुकर में एबोनाइट का हत्या यानी हैंडल लगा होता है। हैंडल जिसे पकड़ते हैं तो गर्म बिल्कुल नहीं होता है, वो उसी के बारे में पूछा जा रहा है, तो वो किस चीज़ का होता है, एबोनाइट का। तो ये जो है वो सत्य है और एबोनाइट मजबूत होता है। तो कह रहा है कि आर और ए की सही व्याख्या नहीं करता है, आर जो है ए की सही व्याख्या नहीं है। प्रेशर कुकर के अंदर का उच्चतम ताप निर्भर करेगा ऊपर के छेद के क्षेत्रफल उस पर रखे गए वजन पर। जब पानी जीरो डिग्री सेल्सियस से दस डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है तो उसका आयतन पहले घटेगा फिर बढ़ेगा, और सबसे ज़्यादा कितने डिग्री पर होता है तो चार डिग्री सेल्सियस पर सबसे ज़्यादा उसका टेम्प वॉल्यूम होता है, आयतन होता है, मतलब घनत्व होता है। इसके बाद यदि तापमान नौ डिग्री सेल्सियस से गिराकर तीन डिग्री सेल्सियस कर दिया जाता है तो जल का आयतन पहले घटेगा और बाद में बढ़ जाएगा। अब है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हंड्रेड डिग्री टेम्परेचर पर हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर भाप और हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर उबलते जल में ऊष्मा की मात्रा एक समान होती है। अगला है कि बर्फ की संलग्न गुप्त ऊष्मा तथा जल की वाष्पन गुप्त ऊष्मा के बराबर होती है, ये दोनों गलत हैं। आगे देखते हैं आगे क्या कर वाता वातानुकूल में कक्ष वायु को वाष्पित कुंडली में ऊष्मा का निष्कर्षण होता है तथा द्रवित कुंडली पर ऊष्मा का निरसन होता है। इनमें से कौन सा कथन सही है? तो सिर्फ तीन सही है, ये दोनों जो पढ़े थे पीछे वो गलत है। अगला देखते हैं कि पानी से भरे पानी से भरी डाट लगी बोतल जमने पर टूट जाएगी क्योंकि जमने पर जल का आयतन बढ़ जाता है, इसीलिए वो टूट जाएगी। जलयुक्त गिलास में तैरता हुआ बर्फ का टुकड़ा जब पिघलता है तो पानी का स्तर वही रहेगा। क्या हो जाएगा? वही रहेगा पानी का स्तर। साफ मेघ रहित रातों की तुलना में मेघाच्छन्न रातें अपेक्षाकृत गर्म होती है क्योंकि बादल जो है वो पृथ्वी से छोड़ी गई ऊष्मा को परावर्तित करते हैं, इसीलिए ज़्यादा गर्मी होता है। और बादल आच्छादित रातें स्वच्छ आकाश वाली रातों से अधिक गर्म होती है क्योंकि बादल पृथ्वी तथा हवा से ऊष्मा का विकिरण रोकते हैं।
शीत कोष्ठ में भंडारित फल अधिक समय तक चलते हैं क्योंकि श्वसन की दर घटा दी जाती है। हाइड्रोजन से भरा हुआ पॉलीथीन का गुब्बारा पृथ्वी के स्थल से छोड़ा जाता है तो वायुमंडल की ऊंचाई पर जाने से गुब्बारे के आमाप में वृद्धि होगी। अब है कथन एक में कि ऊनी वस्त्र हमें गर्म रखते हैं, ये सही है। ऊनी रेशे एक विशेष प्रकार की प्रोटीन के बने होते हैं जो उष्मा का कुचालक होता है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, स्टेटमेंट गलत है, सही कथन नहीं है। अब है आर्द्रता के बढ़ने पर वायु में ध्वनि का वेग क्या हो जाता है, कम हो जाता है, ये स्टेटमेंट सही नहीं है। कमरे में रखे रेफ्रिजरेटर का दरवाज़ा खोलकर आप अंततः हम अब कमरे का थोड़ा गर्म कर सकते हैं। कमरे में रेफ्रिजरेटर का दरवाज़ा खोलकर आप कमरे को थोड़ा देर में गर्म कर सकते हैं। यदि किसी गैस का आयतन 27 डिग्री सेल्सियस पर संपीड़ित मूल्य का आधा कर जाए तो उसे पुनः मूल आयतन प्राप्त कर पाने के लिए गर्म किया जाएगा 327 डिग्री सेल्सियस तक। आगे देखते हैं। अब है हमारा तरंग गति। तरंग गति के बारे में पढ़ते हैं। रेडियो तरंगे एक्स किरणों, प्रकाश तरंगों तथा ध्वनि तरंगों में से वह जो यांत्रिक तरंग है, तो यांत्रिक तरंग जो है वो है ध्वनि तरंग को यांत्रिक तरंग के कहते हैं। रेडियो तरंग, ध्वनि तरंग, एक्स किरण और गामा किरण में ध्वनि तरंग जो है वो अनुदैर्ध्य तरंग का उदाहरण है। वायु में ध्वनि तरंग होती है अनुदैर्ध्य। वायु में ध्वनि तरंग कैसी होती है? अनुदैर्ध्य होती है। दीर्घ रेडियो तरंग परावर्तित होती है आयन मंडल से। किससे? आयन मंडल से। बेतार के तार का संपर्क पृथ्वी के धरातल को परावर्तित किया जाता है आयनोस्फीयर द्वारा। रेडियो तरंगों के विक्षेपण के लिए वायुमंडल के स्तरों में से जो स्तर उत्तरदायी है वह है आयन मंडल। रेडियो तरंगों के विक्षेपण के लिए हमारे वायुमंडल के स्तर में जो स्तर उत्तरदायी है वो है आयन मंडल। प्रकाश, उष्मा, ध्वनि एवं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक में से वे तरंगे जो शून्य संचरण नहीं कर सकती है वो है ध्वनि तरंग। ध्वनि तरंग जो है वो शून्य को संचरण नहीं करती है। कॉस्मिक किरणें एक आवेशित किरण कण है। कैसा है? आवेशित कण कौन सा है? कॉस्मिक किरण है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब है कि कॉस्मिक किरणें के संबंध में सही कथन नहीं है, तो वो जो है विद्युत चुंबकीय तरंग होती है। कॉस्मिक किरणें विद्युत चुंबकीय तरंग होती है, ये कथन सही नहीं है। तो कॉस्मिक किरणें अभी ही बताए हैं कि कॉस्मिक किरणें कैसी तरंग होती है, तो कॉस्मिक किरणें जो है वो आवेशित कण होते हैं। कैसे होते हैं? आवेशित कण होते हैं। उसके बाद है पारा उच्च आवृत्ति के तरंगे साधारणतः संचारित की जाती है अंतरिक्ष तरंगों के रूप में। दो उत्तरोत्तर श्रृंग अथवा दो उत्तरोत्तर गर्त के बीच की दूरी को कहते हैं तरंग दैर्ध्य। क्या कहते हैं उसको? तरंग दैर्ध्य यानी वेवलेंथ कहते हैं। विद्युत चुंबकीय तरंग का वेग होता है three into ten to the power eight metre per second. अब यह क्रिस्टल की संरचना जानने के लिए प्रयोग में लाया जाता है एक्स किरणें को। किसको लाया जाता है? क्रिस्टल की संरचना को जानने के लिए एक्स किरणें को। एक रडार जो शत्रु के वायुयान की स्थिति का पता लगाता है वह रेडियो तरंग है। किसका प्रयोग किया जाता है? रेडियो तरंग का शत्रु के वायुयान की उपस्थिति का पता लगाने के लिए। जब समताप मंडल में ओजोन का अपक्षय होता है तो पृथ्वी के धरातल पर प्रतीत विकिरण का तरंग दैर्ध्य ten to the power seven M होता है। रात्रि दृष्टि उपकरणों में प्रयोग किया जाता है अवरक्त तरंगों का। दृश्य प्रकाश, इंफ्रा, इंफ्रारेड, अल, अल्ट्रावायलेट और माइक्रोवेव में से दूर संचार के लिए प्रयुक्त तरंगे हैं माइक्रोवेव। माइक्रोवेव जो है वो दूर संचार के लिए प्रयुक्त तरंगे हैं। टेलीविजन प्रदर्शक डिश एंटीना प्रयुक्त करते हुए बरसात में उपग्रह सिग्नल प्राप्त नहीं करते हैं क्योंकि इसमें स्टेटमेंट दिया है कि एंटीना छोटे होते हैं, सही है। वर्षा की बूंदें रेडियो तरंगों की ऊर्जा को आवेशित करती है, ये भी सही है। और वर्षा की बूंदें रेडियो तरंगों की ऊर्जा को मूल दशा में विचलित करती है, तो ये तीनों सही है। एमएफ प्रसारण सेवा में प्रयुक्त होने वाली आवृत्ति बैंड का पारस होता है 88 से 108 मेगाहर्ट्ज के मध्य। आंतों के रोगों के निदान में उपयोग किया जाता है एक्स किरणों का। सीटी स्कैन करने के लिए एक्स किरणों का उपयोग होता है। अब है हमारा साउंड, ध्वनि से संबंधित चैप्टर, इसे भी इसमें करते हैं कवर। माध्यमों, माध्यम दिया हुआ है, क्रम इसका पूछ रहा है कि सही क्रम, जल, इस्पात, नाइट्रोजन। ध्वनि की चाल का आरोही क्रम क्या है? तो पहले तीन, पहले नाइट्रोजन होगा, फिर जल होगा, फिर इस्पात होगा। ठीक है, तो ध्वनि की चाल सबसे कम किसमें? इस्पात में होती है। उसके बाद है कि वायु, द्रव, धातु तथा निर्वात में से ध्वनि का वेग अधिकतम कहाँ होगा? धातु में होगा। ध्वनि का वेग अधिकतम कहाँ हो जाएगा? धातु में। अब है निर्वात, जल, वायु तथा इस्पात में ध्वनि का वेग अधिकतम इस्पात में होगा। ठोस, द्रव और गैस में ध्वनि तरंगों का सबसे तीव्र प्रांगमन ठोस में होगा। सबसे कम किसमें होगा? ठोस में होगा। अगला है यदि वी ए, वी डब्ल्यू और वी एस क्रमशः वायु, जल और इस्पात में ध्वनि की गति पूछे तो, तो सबसे पहले वी ए में होगा, फिर वी डब्ल्यू, फिर वी एस। ठीक है, यानी कि एयर, वाटर और फिर इस्पात। पहले वाटर का, पहला एयर का होगा, फिर वाटर का होगा, फिर निर्वात का होगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं कि लगभग 20 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर पर ध्वनि की गति हवा हवा, ग्रेनाइट, पानी एवं लोहे में अधिकतम रहेगी तो सबसे ज़्यादा लोहे में रहेगा। जब 20 डिग्री सेल्सियस से उसका टेम्परेचर ध्वनि की गति हवा में होगा तो, तो सबसे ज़्यादा किसमें? लोहा में हो जाए। ध्वनि तरंग जो है ठोस तथा गैस दोनों माध्यमों में चल सकती है। ध्वनि आर पार नहीं जा सकती है निर्वात में, ध्वनि आर पार नहीं होती है निर्वात में।
जब एक ध्वनि तरंग एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो
क्या हो जाती है? अपरिवर्तित रहती है उसकी आवृत्ति, उसकी आवृत्ति जो है वो अपरिवर्तित हो जाती है। म्यूजिक कंटेंट कंसर्ट्स, म्यूजिक कंसर्ट्स के लिए हाल की हॉल की दीवारें को ध्वनि का अवशोषण करना चाहिए, ठीक है। मतलब म्यूजिक, म्यूजिक हॉल जो बनता है उसमें ध्वनि के अवशोषण करना चाहिए उसके हॉल की दीवारों का, ऐसा बनाना चाहिए। अगला है स्पष्ट रूप से प्रतिध्वनि सुनने के लिए परावर्तित सतह और सुनने वाले के मध्य कम से कम की दूरी होनी चाहिए लगभग 17 मीटर का, यानी कि 16.5। ध्वनि का वायु में वेग अनुमानतः 330 मीटर पर सेकेंड होता है। ध्वनि में वायु का वेग कितना होता है? 330 मीटर पर सेकेंड। चंद्रमा के धरातल पर दो व्यक्ति एक दूसरे से बात नहीं, एक, एक दूसरे की बात नहीं सुन सकते हैं क्योंकि चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं होता है। एक अंतरिक्ष यात्री अपने सहपाठी को चंद्रमा की सतह पर सुन नहीं सकता क्योंकि ध्वनि प्रसारित करने का माध्यम नहीं होता है। विकिरण, संवहन और चालन, वह जिसके लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है वो है विकिरण। विकिरण के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। अब है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कम लंबाई की बांसुरी से निम्न आवृत्ति की तरंगें उत्पन्न होती है। ध्वनि सेलों में से केवल अनुदैर्ध्य प्रयास्त प्रत्यावस्था तरंगों के रूप में प्रगामी होती है। तो क्या है कि कथन दोनों, न तो कथन एक और न ही दो कथन सही है, ये दोनों कथन गलत है। पराश्रव्य तरंग के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पराश्रव्य तरंग जो है ये कीड़ा को नष्ट कर सकती है, सही है। ये कपड़ा से धूल हटाकर उन्हें साफ करती है, ये भी सही है। इनका उपयोग बीमारी के उपचार के लिए किया जाता है, ये भी सही है। ये स्वचालित दरवाजों को नियंत्रित कर सकती है, ये सभी कथन सही है। पराश्रव्य वो ध्वनि है जिनकी आवृत्ति बीस हजार हर्ट्ज से अधिक होती है। पराश्रव्य ध्वनि की ध्वनि कैसी होती है? बीस हजार हर्ट्ज से अधिक होती है। और मनुष्य की जो होती है वो बीस हजार, बीस हर्ट्ज से लेके बीस हजार हर्ट्ज तक होता है। कितना? बीस हर्ट्ज से लेके बीस हजार हर्ट्ज तक। एक जैव विविधता पद्धति जिसमें पराश्रव्य ध्वनि का उपयोग किया जाता है वो सोनोग्राफी कहलाता है। क्या कहलाता है? सोनोग्राफी। और चमगादड़ को अंधेरी रातों में उड़ सकते हैं, अपना शिकार का भी कर सकते हैं। इसका कथन है कि वो परा वो पराध्वनि तरंगे निकालते हैं और उनके द्वारा निर्देशित होते हैं पराध्वनि तरंग।
उसके बाद है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हृदय अपश्रय आवृत्ति का कंपन करता है, ये सही है। ध्वनि की गति गैस में द्रव एवं ठोस की तुलना अधिक होता है, ये गलत है। वो सबसे ज़्यादा ठोस में ही होता है, फिर ध्वनि में होता है। मैक संख्या ध्वनि की गति वर्णित करने के लिए प्रयोग में लाते हैं, ये सही है। और पराश्रय ध्वनि की आवृत्ति बीस हजार हर्ट्ज से अधिक होती है, ये कथन सही है। तीन सही है, एक, तीन और चार सही है, बाकी दो जो है वो गलत है। अगला है पराध्वनिक जेट की उड़ान के कारण नुकसान होता है ओजोन परत का। किसका नुकसान होता है? ओजोन परत का। कथन ए में दिया है कि समुद्र तल के निकट मैक संख्या एक पर जो जा रहे वायुयान की चाल की तुलना 15 किलोमीटर की ऊंचाई पर <coughs> एक मैक संख्या मैक संख्या एक पर जा रहे हैं तो वायुयान की चाल अधिक कहाँ होगी? तो वायुयान की चाल अधिक होती है, ये गलत है। और ध्वनि की गति परिवर्तित माध्यम के ताप पर निर्भर करती है, ये सही है। अगला है ध्वनि की प्रबलता आयाम से मापी जाती है, ये डेसी डेसीबल का प्रयोग लाया जाता है। वातावरण में ध्वनि की तीव्रता के स्तर को मापने के लिए डेसिमल का प्रयोग किया जाता है। और 30 डेसिमल दो लोग आपस में बात करते हैं तो जो ध्वनि उत्पन्न होता है वो 30 डेसिमल होता है। कितना होता है? तीस, तीस डेसिमल होता है। 100 डेसिमल का रब का प्रबलता स्तर संगत होगा यंत्र कारखाने के शोर से। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार एक नगर के लिए सुरक्षित ध्वनि प्रदूषण स्तर कितना होना चाहिए? 45 डीबी होना चाहिए, डेसिमल होना चाहिए। मनुष्य के लिए शोर की वह सीमा करीब करीब होती है पचासी डेसिमल। मनुष्य की जो मतलब शोर की सही सीमा है वो पचासी डेसिमल है। और मनुष्य के लिए ध्वनि स्तर 60 डेसिमल है। मनुष्य के लिए मानक ध्वनि स्तर 60 डेसिमल है। एक मजदूर रेल की पटनी पर, पटरी पर कार्य करता था और एक लड़का कुछ दूरी पर अपने कान पटरियों पर रखकर एक मजदूर द्वारा की जाने वाली हथौड़ों की आवाज़ को सुनता था, तो उसे दो बार आवाज़ें सुनाई देती। इसका कारण है कि ध्वनि का वेग इस्पात में वायु की अपेक्षा अधिक है। अगला क्वेश्चन है, स्टेटमेंट दिया हुआ है कि जब हम ठोस से गैसीय अवस्था में जाते हैं तो ध्वनि की गति कम हो जाती है, ये सही है। किसी भी माध्यम में जैसे ही तापमान को कम करते हैं ध्वनि की गति बढ़ जाती है, ये स्टेटमेंट गलत है। और ध्वनि की गति कांच के माध्यम की तुलना एल्युमिनियम के माध्यम में कम रहती है। इनमें से कौन सा कथन सही है? तो केवल एक सही है। जब हम सितार और बांसुरी को एक ही स्वर में बजाया जाए तो उनमें से उत्पन्न ध्वनि का भेद किया जाता है केवल ध्वनि गुण, गुणवत्ता के अंतर के कारण। अब स्टेटमेंट है कि ध्वनि अनुसरण विशेषतः बड़े गिरजाघरों तथा अन्य बड़े भवनों में प्रतीत होती है। और आर में दिया है कि दीवारें छत एवं धरातल से अपवर्त ध्वनि परावर्तन हो सकता है। तो ए आर दोनों सही है, लेकिन आर जो है ए का सही स्पष्टीकरण है, ठीक है।
निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो कथन दिया है कि विस्तृत रूप से प्रयुक्त संगीत स्वरग्राम, जिसे द्विटोनी स्वरग्राम कहते हैं, सात आवृत्ति वाला होता है। तो ये कथन जो है सही है, नहीं सॉरी ये सही नहीं है। और स्वर सा की आवृत्ति दो सौ छप्पन हर्ट्ज होती है और स्वर नी की आवृत्ति पाँच सौ बारह हर्ट्ज होती है। तो कहता है कि उपयुक्त कथनों में से सही कथन है, तो न तो एक सही है और न ही दो सही है, दोनों कथन जो है वो गलत है। इंफ्रा इंफ्रारेड एक्स किरणें दृष्टिगोचर प्रकाश तथा रेडियो तरंगों में से तरंग लंबाई सबसे अधिक रेडियो तरंग की होती है। एक टीवी सेट को चलाने के लिए टीवी रिमोट नियंत्रण इकाई प्रयोग किया जाता है अवरक्त विकिरण एवं रेडियो तरंगों का। किसका प्रयोग किया जाता है? अवरक्त विकिरण और रेडियो तरंगों का। टेलीविजन के दूरस्थ नियंत्रण के लिए जिस विद्युत चुंबकीय विकिरण का उपयोग किया जाता है वो है अवरक्त किरण। जब टीवी का स्विच ऑन किया जाता है तो श्रव्य और दृश्य दोनों एक साथ शुरू होते हैं। दूरदर्शन प्रसारण में चित्र संदेशों का संचरण होता है आयाम मॉडुलन द्वारा। किसके द्वारा? आयाम मॉडुलन द्वारा दूरदर्शन प्रसारण में चित्र संदेशों का संचरण होता है। टेलीविजन प्रसारण में श्रव्य संकेतों को प्रेषित करने के लिए आवृत्ति आरोपण का प्रयोग किया जाता है। एक रेडियो स्टेशन से 30 मीटर बैंड पर प्रसारण प्राप्त होता है। इस स्टेशन द्वारा प्रेषित वाहक तरंगों की आवृत्ति 10 मेगा हर्ट्ज होगी। स्टेटमेंट दिया है ए में कि रेडियो तरंग चुंबकीय क्षेत्र में बांकित हो जाती है, तो ए गलत है। रेडियो तरंगे की प्रकृति विद्युत चुंबकीय है, ये सही है, आर सही है। अब है विद्युत धारा, इसे देखते हैं। विद्युत धारा में दिया है कि एक, एक मिनट, एक सौ वाट का बिजली का बल्ब दस घंटे जलता है और पाँच रुपया प्रति यूनिट की दर से विद्युत ऊर्जा का खर्च क्या हो जाएगा। तो एक वाट में सौ बिजली कितना है, मतलब एक सौ वाट का बिजली बल्ब है जो दस घंटे जलता है, तो कितना पाँच रुपया ही हो जाएगा, इसका सही आंसर। अगला है सौ वाट का बिजली का बल्ब दस घंटे जले तो बिजली का खर्च एक इकाई पर यूनिट होगा। क्या होगा? एक इकाई होगा, यानी एक यूनिट होगा। एक किलो वाट, एक किलो वाट घंटा का मान होता है three point six into ten to the power six joule. एक किलो वाट घंटा बराबर होता है। और एक सौ वाट के एक बल्ब को चार घंटे तक स्विच ऑन रखा जाता है तो प्रयुक्त विद्युत ऊर्जा की इकाई जीरो पॉइंट चार यूनिट होती है। बिजली की खपत का बिल आधारित होता है किलो वाट पर घंटा पर के मापन पर। यदि 60 वाट का बल्ब प्रतिदिन पाँच घंटे प्रयोग किए जाते हैं तो 30 दिनों में बिजली का खर्च 9 यूनिट होगा। 30 दिनों में 9 यूनिट होगा। एक मकान दो बल्ब लगे हैं, एक मकान में दो बल्ब लगे हुए हैं, उनमें से एक दूसरे से अधिक प्रकाश देता है, तो सही कथन है कि कम प्रकाश वाले बल्ब में रेसिस्टेंस प्रतिरोध जो होता है वो अधिक होता है। ठीक है, अगला है 220 वोल्ट जनरेटर से एक बल्ब जुड़ा है धारा 0.5 ए है, बल्ब की शक्ति 110 वाट होती है। बल्ब की शक्ति कितना हो जाएगा? 110 वाट हो जाएगा। अब है दो समानांतर प्रतिरोध वाले सर्किट का कुल प्रतिरोध 1.403 किलो ओम है। यदि एक प्रतिरोध का मान 2.0 किलो ओम है तो दूसरे प्रतिरोध का मान कितना हो जाएगा? तो दूसरे प्रतिरोध का मान हो जाएगा 4.7 किलो सेवन ज़ीरो किलो ओम। विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर आधारित युक्ति है डायनमो और विद्युत मोटर। डायनमो जिसे बिजली उत्पन्न हेतु उत्पादन हेतु कथित रूप से प्रयोग में लाते हैं, वह वास्तव में ऊर्जा का परिवर्तक होता है। डायनमो परिवर्तित करता है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। डायनमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर। अब है टरबाइन व डायनमो से बिजली प्राप्त करने में विद्युत ऊर्जा परिवर्तित करते हैं मैकेनिकल ऊर्जा को। जब वैद्युत ऊर्जा जब वैद्युतिक ऊर्जा गति में परिवर्तित होती है तब ऊष्मा की कोई हानि नहीं होती है। अगला है विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने वाली युक्ति विद्युत मोटर है। जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदल देता है वो विद्युत मोटर कहलाता है। ऐसा उपकरण जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर देता है वो बैटरी है। कम वोल्टेज पर कार्य करने पर विद्युत मोटर प्रायः जल जाते हैं क्योंकि वो अधिक विद्युत धारा खींचते हैं जो वोल्टेज के प्रतिलोम अनुपाती होती है, इसीलिए वो जल जाते हैं। फैराडे स्थिरांक सार्वभौमिक स्थिरांक है। फैराडे स्थिरांक कैसा है? सार्वभौमिक है। मोटर कार बैटरी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। मोटर कार वोल्टता सामान्यतः 12 वोल्ट का होता है, ये सही है। प्रयुक्त विद्युत अपघटय हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है, स्टेटमेंट गलत है। इलेक्ट्रोड सीसा पर ताम्र होते हैं, ये भी सही है, गलत है। और धारिता का एम्पियर जो घंटा में व्यक्त करते हैं तो ये सही है। तो स्टेटमेंट एक और चार सही है, बाकी सब गलत है। वह धातु जो रोशनी के बल्बों में फिलामेंट के रूप में प्रयोग करते हैं वो टंगस्टन का होते हैं। निकेल कैडमियम बैटरी का प्रयोग होता है कैलकुलेटर, ट्रांजिस्टर, कार्डलेस इलेक्ट्रॉनिक उपकरण में। बिजली के बल्ब का तंतु बना होता है टंगस्टन का। अब है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन दिया है कि एक साधारण बिजली के बल्ब का अपेक्षाकृत अल्प जीवन होता है क्योंकि फिलामेंट का तार एक समान नहीं होता है, ये सही है। बल्ब पूर्ण रूप से निर्वासित नहीं किया जा सकता है, ये भी सही है। और फिलामेंट में सहायक उच्च तार ताप पर पिघल जाते हैं, तो ये तीनों कथन सही है। इसीलिए साधारण बिजली के बल्ब अपेक्षाकृत बल्ब जो होता है अल्प जीवन होता है। जलते हुए विद्युत बल्ब के तंतु का ताप सामान्यतः 2000 डिग्री सेल्सियस से लेकर पच्चीस पच्चीस सौ डिग्री सेल्सियस होता है। कथन ए में दिया है कि तड़ित चालक इमारतों को नष्ट होने से बचाता है, सही है। ये आवेश को पृथ्वी तक भेज देते हैं, ये दोनों सही है, लेकिन आर जो है ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है।
अगला है, तीन पिन बिजली के प्लग में सबसे लंबी पिन को जोड़ना चाहिए अर्थ के सिरे से, किसके आधार के सिरे से। विद्युत उपकरणों में अर्थ का प्रयोग होता है सुरक्षा के लिए, किसके लिए? सुरक्षा के लिए अर्थ का प्रयोग किया जाता है। आपस में जुड़ी दो आवेशित वस्तुओं के बीच विद्युत धारा नहीं प्रभावित होती है यदि वह समान विभव पर हो। यदि समान विभव पर होगा तो उसमें विद्युत धारा प्रभावित नहीं होगी। सर्वाधिक विद्युत चालकता वाला तत्व चांदी है। सर्वाधिक विद्युत चालकता वाला तत्व कौन सा है? तो वो चांदी है। माइका, तांबा, स्वर्ण और चांदी से विद्युत का सर्वोत्तम चालक चांदी ही होता है। मेंज विद्युत प्रायद में फ्यूज का प्रयोग एक सुरक्षा युक्ति के रूप में होता है। फ्यूज के विषय में सही कथन इसका गलनांक निम्न होना आवश्यक है। उसके बाद है फ्यूज का सिद्धांत है, तो फ्यूज का सिद्धांत जो है वो उष्मीय विद्युत का उष्मीय प्रभाव। फ्यूज में प्रयुक्त होने वाले तार की विशेषता होती है उच्च प्रतिरोध शक्ति या निम्न गलनांक। घर में सुरक्षित विद्युत सप्लाई के लिए उपयोग में लाने वाली फ्यूज तार जिस धातु की बनी होती है उसका गलनांक कम होता है और प्रतिरोध अधिक होता है। हेलोजन लैंप का तंतु होता है टंगस्टन एवं सोडियम के मिश्र धातु का। अब स्टेटमेंट दिया हुआ है कि कथन ए में एक धातु तार पर एक धातु तार का तापक्रम बढ़ जाता है जब उसके बीच से विद्युत धारा प्रभावित होती है, ये सही है। और धातु अणुओं के पारस्परिक घटना से ऊष्मा का ऊर्जा मोचन होता है, तो ये गलत है। तो ए सिर्फ सही है, बाकी आर गलत है। घरेलू विद्युत तार स्थापन मूलतः समानांतर क्रम संबंधन है। घरेलू विद्युत तार का कैसा है? समानांतर क्रम है। और घरेलू विद्युत सप्लाई के दौरान काले रंग का आवरण युक्त तार उदासीन तार होता है। मानव शरीर में, मानव शरीर यानी शुष्क के विद्युत प्रतिरोध का परिणाम ten to the power four ohm होता है। कितना होता है? Ten to the power four ohm होता है मानव शरीर का। सामान्य ट्यूबलाइट में होती है आर्गन के साथ मरकरी वेपर। सी एफ एल का पूर्ण रूप क्या है? Compact fluorescent lamp. कथन ए में दिया है कि light emitting diode LED lamp compact fluorescent lamp CFL की तुलना अधिक लंबी सेवा अवधि प्रदान करते हैं, तो ये कथन, कथन जो है सत्य है। पर लाइट एमिटिंग डायोड यानी LED lamp compact fluorescent lamp CFL की तुलना अधिक ऊर्जा दक्ष होते हैं, तो ये दोनों कथन सही है और आर ए का सही स्पष्टीकरण भी है। अब है कि कार्बनिक प्रकाश उत्सर्जित डायोड आर्गेनिक लाइट या एमिटिंग डायोड इसको कहते हैं, का उपयोग बहुत से साधनों के अंगीय प्रदर्श सर्जित करने के लिए किया जाता है। तो द्रव क्रिस्टल प्रदर्श की तुलना यानी कि एलईडी की तुलना ओएलईडी प्रदर्श किस प्रकार लाभकारी होगी, तो इसमें दिया हुआ है, स्टेटमेंट पहले पढ़ते हैं। इसमें दिया है कि ओएलईडी प्रदर्श नम प्लास्टिक अवस्तरों पर सभी सभी रिंचित किए जा सकते हैं और ओएलईडी के प्रयोग से वस्त्र तथा अस्थापित उभरी बेलनीय प्रदर्श
बनाए जा सकते हैं और ओ एल ई डी का प्रयोग पारदर्शी प्रदर्शन संभव है। तो ये तीनों स्टेटमेंट जो है वो बिल्कुल सही दिया हुआ है। अगला है फ्लोरेसेंट ट्यूब प्रति, जिसको बोलते हैं प्रदीप्त बल्ब, भारी जाती, भरी जाती है मरकरी और नियॉन गैस में। फ्लोरेंस ट्यूब में क्या भरी जाती है? मरकरी और नियॉन गैस भरा जाता है। आगे देखते हैं, एक बिजली के बल्ब की अपेक्षा फ्लोरोसेंट ट्यूब का अधिमान दिया जाता है क्योंकि फ्लोरोसेंट ट्यूब बिजली के बल्ब की अपेक्षा वैद्युत ऊर्जा प्रकाश ऊर्जा में परिवर्तित अधिक मात्रा में करती है, इसीलिए बिजली के बल्ब की अपेक्षा फ्लोरोसेंट ट्यूब को अधिमान दिया जाता है। अगला है श्वेत प्रकाश को नली, श्वेत प्रकाश को नली में पैदा करते हैं मरकरी अणु को दोलित करके। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विद्युत बल्ब के अंदर क्या होती है? तो विद्युत बल्ब के अंदर नाइट्रोजन और आर्गन गैस होता है। प्रदीप्त नलिकाओं के साथ चोक असांजित होता है। चोक कुंडली लाइन वोल्टता को बढ़ाती है। प्रकाश उत्पन्न करने के लिए सी एफ एल पारा वाष्प और संदीपक का प्रयोग करता है, जबकि एलईडी लैंप अर्धचालक पदार्थ का प्रयोग करता है। ये सही है। सी एफ एल की औसत जीवन अवधि एलईडी लैंप से बहुत अधिक होती है, ये स्टेटमेंट गलत है। एलईडी लैंप की तुलना में सी एफ एल कम ऊर्जा सक्षम होता है, ये सही है। तो एक और तीन सही है, दो गलत है। एक तार में बहती विद्युत धारा एवं विभवांतर प्रत्येक दो गुना बढ़ा दिया जाए तो विद्युत शक्ति चार गुना हो जाएगा। अगर एक तार का विद्युत धारा जो है विभवांतर प्रत्येक को दो गुना बढ़ा दिया जाता है तो उसको विद्युत शक्ति चार गुनी हो जाएगी। अब है दो तारों की लंबाई, व्यास और प्रतिरोधकता सभी वन वन रेशियो टू के अनुपात में है। अगर पतले तार का प्रतिरोध दस ओम है तो मोटे तार का प्रतिरोध भी दस ओम ही होगा। समान प्रकार की छोटी बूंदें भी वोल्ट पर आवेशित की जाती है। यदि एन बूंदें मिलकर एक बड़ी बूंद बनाती है तो उस बूंद का विभव N whole two by three V होगा। ठीक है, कथन ए में दिया है कि परिणामित्र का प्रयोग, परिणामी मित्र का प्रयोग वोल्टता के उच्चयन अथवा अपचयन के लिए किया जाता है। सही है, परिणामी मित्र का प्रयोग उसके वोल्ट को बढ़ाने और घटाने के लिए किया जाता है। और परिणाम मित्र ऐसी युक्ति है जिसका प्रयोग निर्दिष्ट धारा परिपथ में किया जाता है, तो ये जो है गलत है। अगला है समान प्रकार की छोटी बूंदें वी वोल्ट तक आवेशित की जा की गई। यदि एन बूंदें मिलकर एक बड़ी बूंद बनाती है तो इस बूंद का विभव हो जाएगा एन पर power two by three volt. Transformer प्रयुक्त होते हैं एसी वोल्टेज का अपचयन या अपचयन करने के लिए।
ट्रांसफार्मर का उपयोग होता है प्रत्यावर्ती धारा प्रत्यावर्ती धारा विभव को उच्चाई अथवा अपचाई करने के लिए। किसी एसी जनित्र तथा डीसी जनित्र में एक मूलभूत अंतर यह है कि एसी जनित्र में स्पर्शी वलय यानी कि स्लिप रिंग होते हैं, जबकि डीसी जनित्र में जो होता है वो दिक् परिवर्तन होता है यानी कि कम्यूटेटर होता है। अब है मोबाइल चार्जर होता है। मोबाइल चार्जर एक अपापचयी ट्रांसफार्मर होता है। कुछ युक्तियां एवं संबंधित ऊर्जा रूपांतरण नीचे दिए गए हैं और इसमें सही आंसर पूछेगा तो इसका सही आंसर देखते हैं पहले स्टेटमेंट पढ़ के कि क्या है। तो स्टेटमेंट में दिया हुआ है कि इलेक्ट्रिक जनरेटर यांत्रिक से विद्युत में, ये सही है, और इलेक्ट्रिक मोटर विद्युत से यांत्रिक में, ये गलत है। डीजल इंजन प्रकाश से विद्युत में, ये सही है। तो इसमें जो सही हमको लगता है आंसर में भी यही दिया होगा, एक और तीन सही है। एक मिनट चेक करते हैं इसका आंसर। सोलर सेल रासायनिक से यांत्रिक में, तो इसका जो है एक और दो ही सही है, बाकी सभी गलत है। प्रत्यावर्ती धारा उपयुक्त नहीं है, प्रत्यावर्ती धारा उपयुक्त नहीं है स्टोरेज बैटरी को चार्ज करने के लिए। प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में परिवर्तित करने वाली युक्ति को कहते हैं रेक्टिफायर। क्या कहते हैं? रेक्टिफायर, प्रत्यावर्ती धारा को दृष्ट धारा में परिवर्तित करने वाले को। अब है अभिकथन। स्टेटमेंट दिया है कि भारत में विद्युत वितरण कंपनी विद्युत खपत की गणना किलो आवर किलोवाट घंटा में करती है और कारण में है कि भारत में विद्युत प्रणाली साठ हर्ट्ज आवृत्ति पर काम करती है। तो ए सही है लेकिन आर जो है वो गलत है। अगला है विद्युत खपत को बढ़ते क्रम में प्रदर्शित कर रहा है पंखा, टेलीविजन, विद्युत प्रेस, इलेक्ट्रिक केटली। और पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का कारण है भूक्रोड के अंदर चक्रक धाराएं। अब हम पढ़ेंगे चालकता। चालकता पहले है अतिचालक का लक्षण। अतिचालक का लक्षण शून्य प्रागम्यता है, प्रागम्यता है। वह तापमान जिस पर अतिचालकता अत्यधिक आर्थिक महत्व की हो सकती है, जिससे लाखों रुपए की बचत हो, वो सामान्य टेम्परेचर है। किसी अतिचालकता द्वारा प्राप्त अधिकतम टेम्परेचर 133 केल्विन होता है। नव अभिविकृत उष्ण ताप पर अतिचालक जो है वो सिरेमिक ऑक्साइड होता है। अर्धचालक की चालकता शून्य डिग्री केल्विन टेम्परेचर पर होती है। कितनी होती है इसे देखते हैं, शून्य होती है। कितनी होती है? शून्य होती है। एक अर्धचालक में विद्युत चालन होता है इलेक्ट्रॉन्स एवं होल्स दोनों के द्वारा। किसी अर्धचालक का प्रतिरोध गर्म करने पर घटता है। निकट अतीत में हिग्स बोसॉन कण से अस्तित्व के संसूचन के लिए किए गए प्रयत्न लगातार समाचारों में रहे। इस कण की खोज यह एक महत्व है कि यह हमें यह समझने में मदद करेगा कि मूल कणों में सहमति क्यों होती है।
हिग्स बोसॉन का जो अभी चर्चा में रहा है, इस यह किस लिए है, तो यह हमें समझने में मदद करेगा कि मूल कणों में सहमति क्यों होती है। अब है कि परम शून्य तापमान पर अर्धचालकों में विद्युत प्रतिरोध जो होता है वो संपूर्ण यानी अनंत होता है। तांबा, जर्मेनियम, ग्रेफाइट तथा चांदी में से अर्धचालक की तरह ट्रांजिस्टर में प्रयोग होता है जर्मेनियम का। आर्सेनिक, जर्मेनियम, आर्सियन और रेडियम में से ट्रांजिस्टर का एक महत्वपूर्ण भाग जर्मेनियम है। ट्रांजिस्टर के बनाने के लिए सर्वाधिक प्रयुक्त होता है सिलिकॉन का। सिलिकॉन का प्रयोग किसमें होता है? ट्रांजिस्टर बनाने में। अब है कथन एक में कि तड़ित चालकों को बनाने में लोहे की छड़ों की अपेक्षा तांबे की छड़ों को वरीयता दी जाती है, तो ए जो है सही है। लोहे की तुलना में तांबा विद्युत का अधिक सुचालक और वायुमंडलीय परिस्थिति में सरलता से ऑक्सीकृत नहीं होता है, तो दोनों सही है और ए जो है आर की सही व्याख्या भी है, इसलिए दोनों सही। अब है तड़ित बिजली, तड़ित यानी बिजली का चमकना से वृक्ष में आग भी लग जाता है क्योंकि इसमें अत्यधिक मात्रा में विद्युत ऊर्जा होती है, इसलिए अर्धचालक जो होता है वो सिलिकॉन और जर्मेनियम से मिलकर बना होता है। भारत सरकार ने निर्यात पर पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया क्योंकि उसमें ऐसी धातु या ऐसा तत्व निकाल सकते हैं जिसका उपयोग ट्रांजिस्टर में होता था, यह तत्व जर्मेनियम है, तो इस पर भारत सरकार ने प्रतिबंध लगा दिया। अब है एल्युमिनियम, सिलिकॉन, चांदी, सीसा में से वह तत्व जो अर्धचालक है, तो वो सिलिकॉन है जो अर्धचालक है। अब हमारा है नाभिकीय भौतिक से संबंधित, ये हमारा physics का लास्ट चैप्टर है। इसके बाद कंप्यूटर एवं सूचना प्रौद्योगिकी स्टार्ट होगा जिसको हम अगली वीडियो में कवर करेंगे, तो इसे देख लेते हैं। इसमें तो है सुमेलित करना है सबसे पहले, तो सुमेलित करते हैं। सुमेलित में दिया है मेसान का खोज हिडेकी युकावा ने किया था, मेसान का खोज हिडेकी युकावा, पॉजिट्रॉन का खोज सी डी एंडरसन एवं यू एफ हेंस ने किया था। सूर्य के तारों में ऊर्जा उत्पादन का सिद्धांत एच ए वेंथे ने दिया था और पारा यूरेनियम तत्वों का संश्लेषण जी टी सीबोर्ग ने दिए थे। तो ये सही, सभी सही है। कह रहा है कि सही सुमेलित हैं, तो सही सुमेलित ब्लॉकचेन प्रौद्योगिकी डिजिटल क्रिप्टो करेंसी से, ब्लॉकचेन प्रौद्योगिकी जो है वो डिजिटल क्रिप्टो करेंसी से संबंधित है। सही नहीं है तो किसी परमाणु के नाभिक का टूटना संलग्न कहलाना ये सही नहीं है। अगला है कथन ए में दिया है कि अर्नेस्ट एंड रदरफोर्ड ने रॉयल सोसाइटी के समक्ष कहा था कि मनुष्य को नाभिकीय शक्ति कभी नहीं उपलब्ध होगी, तो ये कथन जो है सही है। और उसे यह विश्वास था कि आइंस्टीन का नियम फेल हो जाएगा और मात्रा ऊर्जा में परिवर्तित नहीं होगी। तो दिया है कथन ए आर दोनों सत्य है, लेकिन आर जो है वो सही का स्पष्टीकरण नहीं करता है।
अगला है वह कण जिसका आविष्कार करने का दावा किया जा रहा है अल्बर्ट आइंस्टीन के सापेक्षतावाद का सिद्धांत को गलत साबित करने के जोखिम में डाल सकता है। माइक्रोवेव फोटॉन जो है वो दावा करता है। अब है साइक्लोट्रॉन प्रयुक्त किया जाता है। प्रोटॉन को त्वरित करने के लिए साइक्लोट्रॉन को प्रयुक्त किया जाता है। पेयजल में गामा उत्सर्जक समस्थानिक है या नहीं, इसकी पुष्टि की जाती है प्रस्फुरन गणक द्वारा। प्रस्फुरन गणक द्वारा पेयजल में गामा उत्सर्जक समस्थानिक है या नहीं, इसकी पुष्टि करता है। दृश्य किरणें, एक्स किरणें, पराबैंगनी और अवरक्त विकिरण में से सर्वाधिक ऊर्जा देती है एक्सरे। ऊर्जा के संदर्भ में विभिन्न विद्युत चुंबकीय विकिरणों का आरोही क्रम है रेडियो तरंग, माइक्रोवेव, अवरक्त विकिरण, दृश्य प्रकाश, पराविकिरण विकिरण, एक्स किरणें और गामा किरणें। ये इसका सही क्रम है। अब है तारे अपनी ऊर्जा प्राप्त करते हैं नाभिकीय संलयन और गुरुत्वीय संकुचन से। सितारों में अक्षय ऊर्जा के स्रोत का कारण हाइड्रोजन का हीलियम में परिवर्तन होना है। सूर्य से उत्पन्न ऊर्जा कौन सा है? नाभिकीय संलयन है। एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत होता है सौर सेलों में। सौर शक्ति उत्पादन के लिए प्रौद्योगिकी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसका देखते हैं स्टेटमेंट क्या दिया हुआ है। कथन पर विचार कीजिए। तो कथन तो पहले पढ़ना पड़ेगा तब तो विचार करेंगे। तो कथन देखते हैं, थोड़ा छोटा करना पड़ेगा, बहुत लंबा है। तो पहला कथन है कि प्रकाश वोल्टीय प्रक्रिया एक प्रौद्योगिकी है जो कि प्रकाश के विद्युत प्रत्यक्ष रूपांतरण द्वारा विद्युत जनन करती है, जबकि सौर तापीय प्रक्रिया एक प्रौद्योगिकी है जो सूर्य की किरणों का उपयोग ताप जनित करने के लिए करती है, जिसका आगे विद्युत जनन प्रक्रिया में उपयोग किया जाता है। उसके बाद सेकेंड स्टेटमेंट है कि सेकेंड स्टेटमेंट में दिया हुआ है कि प्रकाशीय वोल्टीय प्रक्रिया प्रत्यावर्ती धारा यानी एसी का जनन करती है, जबकि सौर तापीय प्रक्रिया डीसी यानी कि दृष्ट धारा का जनन करती है। अगला स्टेटमेंट है कि भारत के पास सौर तापीय प्रौद्योगिकी के लिए विनिर्माण आधार है, किंतु प्रकाश वोल्टीय प्रौद्योगिकी के लिए नहीं। तो उपयुक्त में से एक ही कथन मात्र सही है, बाकी दोनों कथन गलत है। ऑप्शन ए सही है। अगला पढ़ते हैं, इसमें भी स्टेटमेंट ही दिया हुआ है। तो दिया हुआ है कि सौर पंप, सौर जल पंपों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो सौर ऊर्जा का प्रयोग पृष्ठीय पंपों के चलाने के लिए हो सकता है और निमज्जनीय पंपों के लिए नहीं। तो ये कथन सही नहीं है। और सौर ऊर्जा का प्रयोग अपकेंद्री पंपों को चलाने के लिए हो सकता है और पिस्टन वालों के लिए नहीं। तो ये भी कथन, ये दोनों जो है वो गलत हैं। अगला देखते हैं, भारत में सौर ऊर्जा उत्पादन के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। तो किसके बारे में बोल रहा है? सौर ऊर्जा उत्पादन के लिए। तो भारत में प्रकाश वोल्टीय इकाई में प्रयोग में आने वाली सिलिकॉन वेफर दुनिया में तीसरा सबसे बड़ा उत्पादक है, ये गलत है। सौर ऊर्जा शुल्क का निर्धारण भारतीय सौर ऊर्जा निगम के द्वारा किया जाता है, ये कथन भी गलत है। ये दोनों स्टेटमेंट जो है कहता है न तो एक सही है और न ही दो। सोलर सेल का उपयोग किया जाता है सिलिकॉन में। सोलर सेल का उपयोग कहाँ किया जाता है? सिलिकॉन में। प्रकाश वोल्टीय सेल का सौर सेल में, वोल्टीय सेल का सौर ऊर्जा में। अब निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नाभिकीय रिएक्टर एवं स्वपोषित श्रृंखला अभिक्रिया संभव है क्योंकि प्रत्येक विखंडन अभिक्रिया में अपेक्षाकृत विद्युत न्यूट्रॉन निर्मुक्त होते हैं। दूसरा है न्यूट्रॉन विखंडन प्रक्रिया में तुरंत हिस्सा लेते हैं। द्रुत न्यूट्रॉन ग्रेफाइट द्वारा धीमे किए जाते हैं और विखंडन प्रक्रिया में निर्मुक्त हर न्यूट्रॉन आगे और विखंडन की शुरुआत करता है। इसमें एक और तीन सही है, एक और तीन सही है। अगला है परमाणु रिएक्टर क्या है? तो परमाणु रिएक्टर जो है वो एक आणविक भट्टी है। परमाणु रिएक्टर क्या है? एक आणविक भट्टी है। आगे देखते हैं, नाभिकीय संलयन रिएक्टरों के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला कथन दिया हुआ है कि वो भारी नाभिक के विखंडन के सिद्धांत पर कार्य करता है। साधारणतः उनकी टोकमॉक डिजाइन होती है, वो बहुत अधिक तापक्रम पर कार्य करते हैं। तो नाभिकीय संलयन रिएक्टर जो है वो इसके लिए दो और तीन ही सही है। वो जो है भारी नाभिक विखंडन के सिद्धांत पर कार्य बिल्कुल नहीं करता है। साधारणतः उनकी टोकमॉक डिजाइन होती है और वो बहुत अधिक तापक्रम पर कार्य करते हैं। नाभिकीय रिएक्टर और परमाणु बम में यह अंतर है कि नाभिकीय रिएक्टर में श्रृंखला अभिक्रिया नियंत्रित होती है। आधुनिक आयु विज्ञान में नाभिकीय औषधि नैदानिक और उपचार में प्रभावी उपकरणों के रूप में उभर रही है। ये वास्तव में रेडियो आइसोटॉप्स हैं। कौन? आधुनिक आयु विज्ञान नाभिकीय औषधि नैदानिक और उपचार के प्रभावी उपकरणों के रूप में उभर रही है और यह एक रेडियो आइसोटॉप्स हैं। एक रेडियोधर्मी तत्व नाभिकीय ईंधन जिससे भारतवर्ष में भरे भंडार पाए जाते हैं वो है थोरियम का। प्राकृतिक यूरेनियम की तुलना में थोरियम के कहीं अधिक भंडार हैं। उत्खनन प्राप्त खनिज से मिलने वाली प्रति इकाई द्रव्यमान ऊर्जा की तुलना की जाए तो थोरियम प्राकृतिक यूरेनियम की तुलना कहीं अधिक ऊर्जा उत्पन्न करता है। और तीसरा में दिया है कि थोरियम यूरेनियम की तुलना में कम नुकसानदेह अवशिष्ट उत्पादित करता है। तो ये तीनों बिल्कुल सही हैं। भारत अंतर्राष्ट्रीय ताप नाभिकीय प्रयोग reactor international thermo nuclear experimental reactor एक महत्वपूर्ण सदस्य है। यदि यह प्रयोग सफल हो जाता है तो भारत का तत्कालिक लाभ यह विद्युत उत्पादन के लिए संलयन यानी फ्यूजन रिएक्टरों का निर्माण कर सकता है।
भारत के संदर्भ में अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी, जिसे आई ए ई आई कहते हैं, के आंतरिक नयाचार यानी एडिशनल प्रोटोकॉल का अनुसमर्थन करने का नीति अर्थ है। तो असैनिक परमाणु रिएक्टर आई ई ए के रक्षा उपायों के अधीन आ जाते हैं। उसके बाद है भारत में कुछ परमाणु रिएक्टर आई ए ई ए सुरक्षा उपायों के अधीन रखे जाते हैं, जबकि अन्य सुरक्षा के अधीन नहीं रखे जाते हैं, क्योंकि कुछ आयातित यूरेनियम का प्रयोग करते हैं और अन्य घरेलू आपूर्ति का, इसीलिए। उसके बाद है कैडियम, थोरियम और प्लूटोनियम तथा यूरेनियम तत्व में से परमाणु ईंधन की श्रेणी नहीं आता है कैडियम। कैडियम जो है वो परमाणु ईंधन की श्रेणी में नहीं आता है। अब है मोनोजाइट, थोरियम, बेरिलियम और क्रोमियम में से अणुशक्ति से संबंधित खनिज नहीं है, तो क्रोमियम जो है वो अणुशक्ति से संबंधित नहीं है, वरना मोनोजाइट, थोरियम, बेरिलियम ये सब जो है अणुशक्ति से संबंधित है। यूरेनियम, थोरियम और रेडियम तथा हीलियम में से ईंधन नहीं है, तो हीलियम एक ईंधन नहीं है। यूरेनियम, थोरियम, कैल्शियम, प्लूटोनियम में नाभिकीय ईंधन के रूप में प्रयोग नहीं किया जाता है, तो कैल्शियम का नाभिकीय रूप में प्रयोग नहीं किया जाता है। यूरेनियम, थेरियम, प्लूटोनियम तथा लेड में से परमाणु ईंधन के रूप में प्रयोग नहीं करता है, तो वो सीसा यानी लेड का। आगे देखते हैं, जर्कोनियम, यूरेनियम, मॉलिब्डेनम तथा वेनेडियम में से न्यूक्लियर बम बनाने के लिए यूरेनियम का प्रयोग किया जाता है। परमाणु बम आधारित है नाभिकीय विखंडन पर। रेडियोधर्मिता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से सही है, तो रेडियोधर्मिता एक नाभिकीय गुण है, बिल्कुल सही है। नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर हाइड्रोजन बम बनाया जाता है, तो ये कथन जो है गलत है। उसके बाद है परमाणु बम का कार्यकारी सिद्धांत यूरेनियम का नाभिकीय नाभिकीय विखंडन है और हाइड्रोजन बम कार्यकारी है ड्यूटेरियम के नाभिकीय संलयन पर। हाइड्रोजन बम आधारित है अनियंत्रित संलयन अभिक्रिया के सिद्धांत पर। हाइड्रोजन बम विकसित किया गया एडवर्ड टेलर के द्वारा। समृद्ध यूरेनियम होता है प्राकृतिक यूरेनियम जिसमें रेडियोधर्मी, जिसे you, uranium बोलते हैं, you uranium 235 isotope का घटक कृत्रिम रूप से बढ़ाया जाता है इसके द्वारा। यूरेनियम के रेडियोधर्मी विखंडन का अंतिम उत्पाद सीसा होता है। एक रेडियो एक्टिव पदार्थ को अर्ध आयु चार महीने है। इस पदार्थ के तीन महीने तीन चौथाई का क्षय होने में समय लगेगा आठ महीने का। किसी विघटन नाभिक तत्व की अर्ध आयु पाँच वर्ष की होती है तो 20 वर्ष बाद विघटनिक नाभिक पदार्थ का जो अंश बच जाता है वो एक बटा छः हो जाता है।
एक रेडियोधर्मी पदार्थ की अर्ध आयु 10 दिन है और इसका अभिप्राय यह है कि पदार्थ का तीन बटा चार भाग का विघटन 20 दिनों में हो जाएगा। एस्टेटाइन, फ्रेसियम, ट्रिटियम तथा जर्कोमोनी, जर्कोनियम में से एक रेडियो एक्टिव नहीं है, तो वो जर्कोनियम जो है एक रेडियो एक्टिव नहीं है। यूरेनियम 233, यूरेनियम 234, यूरेनियम 235, यूरेनियम दो सौ उनचालीस में से वह यूरेनियम समस्थानिक जो परमाणु ऊर्जा संयंत्र में बिजली उत्पादन में इस्तेमाल किया जाता है वो यूरेनियम 235 है। यूरेनियम लोहा, तांबा, एल्युमिनियम में से विद्युत उत्पन्न करने के लिए उपयोग यूरेनियम का होता है। रेडियोधर्मी पदार्थ उत्सर्जित करता है अल्फा कण, बीटा कण और गामा किरण को। किसे? अल्फा, बीटा और गामा को। अगर चालू नाभिकीय रिएक्टर में कंट्रोल छड़ों का उपयोग नहीं किया जाएगा तो चेन प्रक्रिया सीमा से बाहर चली जाएगी। भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा केंद्र कहाँ? तारापुर, मुंबई में है। और भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र बार्क के वर्तमान निदेशक कौन है? अजीत कुमार मोहंती, जो 12 मार्च 2019 को बने थे। ध्रुव पूर्णिमा तथा साइरस है भारतीय शोध रिएक्टर। ध्रुव पूर्णिमा और साइरस जो है एक भारतीय शोध रिएक्टर है। भारत के न्यूक्लियर रिएक्टर में प्रयुक्त होता है यूरेनियम 238 का। कलपक्कम प्रसिद्ध है परमाणु शक्ति संयंत्र के कारण के लिए और ये सबसे प्राचीन जो है वो परमा, मतलब परमाणु शक्ति संयंत्र है। इंदिरा गांधी आणविक अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तमिलनाडु में। अब है सुमेलित है Indira Gandhi centre for atomic research, ये एटॉमिक मिनरल्स डायरेक्टर फॉर, ये कहाँ है? कलपक्कम में है। और अगला है एक्सप्लोरेशन एंड रिजर्व हैदराबाद में है, हरिश्चंद्र इंस्टीट्यूट प्रयागराज में है, Saha institute of nuclear physics ये कोलकाता में है। निम्नलिखित संगठनों पर विचार कीजिए। परमाणु खनिज अनुसंधान एवं अन्वेषण निदेशालय सही है, गुरुजल बोर्ड, भारतीय रेयर अर्थ लिमिटेड और भारतीय यूरेनियम कॉरपोरेशन, इनमें से परमाणु ऊर्जा विभाग के अंतर्गत हैं। तो ये चारों जो हैं परमाणु ऊर्जा विभाग के अंतर्गत हैं, सुमेलित हैं। परमाणु शक्ति केंद्र दिया हुआ राज्य का नाम कलपक्कम तमिलनाडु में है, नरोरा उत्तर प्रदेश में है, करारपारा गुजरात में है और ट्राम्बे महाराष्ट्र में। सुमेलित है, स्थान दिया हुआ है, पढ़ते हैं। राजस्थान परमाणु संयंत्र रावतभाटा कोटा में है, नरोरा परमाणु संयंत्र उत्तर प्रदेश में है, मद्रास परमाणु ऊर्जा संयंत्र कलपक्कम में है और कैगा परमाणु ऊर्जा संयंत्र कर्नाटक में है। ठीक है, अब दिया हुआ है कि उपयुक्त परमाणु ऊर्जा में संयंत्र स्थित है या, तो इसका कौन सा जो परमाणु ऊर्जा संयंत्र है ये पूछा जा रहा है। तो नरोरा है और एक कलपक्कम है, ये तीन दो जो है एक परमाणु ऊर्जा संयंत्र है। भारत का वह परमाणु संयंत्र जो चौथी भूकंप पेटी में अवस्थित है वो नरोरा है। तमिलनाडु के कुडनकुलम में रूस परमाणु भट्टियों में जितनी इकाइयां लगाने पर राजी हुआ है वो है छः।
अगला है कलपक्कम के फास्ट ब्रीडर टेस्ट रिएक्टर में प्रयुक्त ईंधन प्लूटोनियम है। किसका? प्लूटोनियम का। अब है इसमें केवल प्राकृतिक यूरेनियम ईंधन के रूप में प्रयुक्त होता है। इसमें प्लूटोनियम कार्बोडाइट एवं प्राकृतिक यूरेनियम कार्बोडाइट का मिश्रण ईंधन के रूप में प्रयोगिक होता है। इसमें 200 मेगावाट से अधिक परमाणु विद्युत उत्पन्न की जाएगी। कलपक्कम फास्ट ब्रीडर रिएक्टर के विषय में उपयुक्त में से सत्य कथन है, तो इसके लिए दो और तीन ही सही है। कलपक्कम के फास्ट ब्रीडर रिएक्टर जो शीतलक प्रयोग में लाया जाता है वो है द्रविड़ सोडियम। एक नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल का कार्य होता है न्यूट्रॉन की गति को कम करना। आगे देखते हैं, नाभिकीय संयंत्रों में ग्रेफाइट का उपयोग किया जाता है मंदक की तरह। नाभिकीय रिएक्टर में मंदक के रूप में भारी पानी व सादा पानी का प्रयोग किया जाता है। शीघ्र शीघ्र उत्पाती reactor, the fast breeder reactor बिजली पैदा करने वाला एक नाभिकीय रिएक्टर है जो बिजली उत्पन्न करता है विखंडन प्रक्रिया के द्वारा। एक ब्रीडर रिएक्टर वह है उससे अधिक उत्पन्न करता है जो जितना जलता है। विखंडन, जो विखंडन होने वाले पदार्थ को उससे अधिक उत्पन्न करता है। एक ब्रीडर रिएक्टर जो होता है जो विखंडन होने वाले पदार्थ को उससे अधिक उत्पन्न करता है जितना वह जलता है। The nuclear power of corporation India अब दूसरे देशों को प्रेशराइज्ड हेवी वाटर रिएक्टर निर्यात करने की स्थिति में है। इन रिएक्टरों की क्षमता जो है वो दस, दो सौ दस मेगावाट अथवा 540 मेगावाट होगी। ककारपाड़ा, कैगा, कुडनकुलम, तारापुर ये सब जो है नाभिकीय शक्ति संयंत्र जिसकी कुल स्थापित क्षमता है कुडनकुलम। पोखरण नाभिकीय प्रशिक्षण उन्नीस सौ सैंतालीस का आधिकारिक कोड है स्माइलिंग बुद्धा। पोखरण नाभिकीय प्रशिक्षण का। और पोखरण सेकेंड प्रशिक्षण किया गया था 11 मई उन्नीस सौ अंठानवे को। मई उन्नीस सौ अंठानवे में पोखरण में भारत ने पांच परमाणु परीक्षण किए थे। पोखरण स्थित है राजस्थान में। तो ये था हमारा physics का मास्टर वीडियो जो यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। अब हमारा आएगा कंप्यूटर एवं सूचना प्रौद्योगिकी से संबंधित एक वीडियो आएगा जो एक से डेढ़ घंटे का मैक्सिमम वीडियो होगा। तो आप लोगों को अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ आप लोग हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, तब हम इसका अगला पार्ट भी लेके आएंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।